Hello and welcome my dear student. तो भैया सभी को बेसब्री से इंतजार है आज के साइंस मैराथन का। अब बिल्कुल आपकी तरह मुझे भी इंतजार है साइंस मैराथन का। तो शुरू किया जाए। करिश्मा, प्रद्युम्न, संचित, संगीत, धर्मेंद्र यादव जी और रूकमन, सुना जी, अनामिका, यार जितने लोग का नाम ले सका ले पाया, जिनका नाम नहीं ले सका उन्हें तो भैया हाथ जोड़ के प्रणाम कि भाई ऐसा थोड़ी है कि मेरे यही चार स्टूडेंट है, छह स्टूडेंट है। आप समझते होगे कि कमेंट बहुत तेजी से ऊपर जाता है तो आदमी नहीं उसको कोप अप कर पाता है उस समय, ठीक है। तो शुरुआत करेंगे अपने सेशन का और देखें। अच्छा साइंस का मैराथन है तो भैया एक दो मिनट वो होता है ना, पहले माहौल बनाओ। हम भारतीय लोग क्या करते हैं, पहले माहौल बनाते हैं एक दो मिनट के, हाँ आज तो एकदम लल्लन टॉप तरीके का मैराथन चलेगा, ठीक है ना। तो सभी लोग जित अच्छा इतने लोग आ, आ, मतलब आ, वो आ, गुड मॉर्निंग लिख रहे हैं तो मैं हाथ जोड़ के कहूं नमस्कार भैया सभी को गुड मॉर्निंग, ठीक है। तो आज हम लोग न सिर्फ फिजिक्स बल्कि केमिस्ट्री और बायो का भी मैराथन करेंगे। साथ ही साथ कल सुबह 11 बजे ही आपके लिए करंट अफेयर पिछले आठ महीने का chsl के एग्जाम के लिए मतलब क्या किया जाएगा, आंसर हम लोग किया जाएगा। अच्छा एक स्टूडेंट है सौरभ, सौरभ तुम लिखते हो आशुतोष सर ओपी, ओपी मतलब मुझे नहीं समझ में आता है, ठीक है ना, लेकिन ठीक है। तो अगला पॉइंट क्या है भाई कि विज्ञान का मैराथन है, सब लोग धुआंधार तरीके से लगेंगे। हम भी जैसे नहीं युद्ध से पहले तैयारी करते हैं, तो युद्ध से पहले तैयारी कर लिया जाएगी भैया, मतलब एकदम जुड़ जाना है, ठीक है ना। और भाई देखो जो मूल बात है, मूल बात तो यही है कि आपके कल जीडी की भी वैकेंसी का अनाउंसमेंट हो गया है, ठीक है ना। जीडी की, चाहे आप ssc का जो जीडी का वैकेंसी आया है दोस्त, उसके लिए भी ये बैच उतना ही वरदान वाला साबित होगा जितना सीबीटी टू या ग्रुप डी के लिए। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि Y182 code का प्रयोग करके भैया 77% ऑफ मिल जाएगा इसके रेट पे, और मैं आपको मात्र 500 साढ़े पांच सौ रुपए में पूरा history, polity, geography, physics, chemistry, bio पढ़ा दूंगा, ठीक है ना। तो आपको इस बैच के साथ जुड़ना है। सब लोग रेडी हो धुआं धुआं करने के लिए? तो धुआं धुआं करते हुए हम लोग शुरुआत करेंगे आज के साइंस के रैपिड फायर का, ठीक है ना। आ, कह रहे हैं सर बैच परचेज नहीं हो रहा है। मनीषा मेरे Telegram Group से जुड़ो बेटा, मैं तरीका बताऊंगा कैसे बैच परचेज हो जाएगा, ठीक है। एक बार दो सौ तिरालीस लोग हो भाई, हम भारतीय हैं ना, आप ही के तो दोस्त हैं, तो थोड़ा माहौल तो बनता है ना। तीन सौ लोगों तक हम लोग को पहुंचना है और सेशन को स्टार्ट करना है। और हां, एज यूजुअल सेशन तभी स्टार्ट होगा जब आप लोग लिखोगे कि आप क्या करने वाले हो, भारत माता की जय। भैया भारत से बड़ा कुछ नहीं, भारत ही अपना धर्म है, भारत ही अपना भोजन है, भारत ही अपना सांस है। तो भारत माता की जय लिखो और उसके बाद आगे बढ़ेंगे, ठीक है।
और यार समझ रहे हो, डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे की क्लास है, शुरू के दो चार मिनट तो आनंद लिया जा सकता है, तो बिल्कुल आनंद लिया जा रहा है। और शुरुआत करते हैं अपने सेशन की, उड़ा दिया जाएगा फिजिक्स केमिस्ट्री का धुआं धुआं आज। रेडी है ना? तो जय हिंद लिख दिया गया है और अब आएगा मजा। पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आने जा रहा है, तो जय भारत माता की। पहला क्वेश्चन, से लेकर सूर्य तक की अनुमानित दूरी की लंबाई की यूनिट क्या है? The approximate distance from to the sun is the unit of length. भैया उसको हम लोग क्या कहते हैं? एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं। नेक्स्ट, वेक्टर राशि का उदाहरण है, एक होता है सदिश, एक होता है अदिश, स्के-, स्केलर और वेक्टर। तो वेक्टर का उदाहरण कौन सा है? वेग। मैंने कहा है जिनके में भी लगभग आपका क्या, अच्छा यहां वेट को आप भार लिख लो, ठीक है, तब ज्यादा अच्छा रहेगा। जिनमें भी वह शब्द आता है लगभग वो वेक्टर हो जाते हैं, जिनमें नहीं आता है वह शब्द लगभग वो स्केलर हो जाते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी एक वेक्टर मात्रा है? ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चंस पेपर में रहेंगे। वेक्टर मात्रा कौन सी है? D option, velocity. फ्रेम के संदर्भ में यहां पे आप इंग्लिश वाले से पढ़ना, आंसर क्लियर होगा। In terms of frame, what is the function of time, what is the rate of change in the position of an object, what is called? ठीक है ना, आपको बताना है वस्तु की स्थिति की परिवर्तन में दर को क्या कहते हैं, इतना ही बात बस पूछा है। तो वस्तु की स्थिति में परिवर्तन की दर को वेलोसिटी कहते हैं, और v बराबर u plus at। Next, मास प्रति यूनिट वॉल्यूम क्या होता है? Mass per unit volume, what is mass per unit volume sir? It is C, घनत्व। D is equal to M by V ही होता है ना, density is equal to M by V, mass per unit volume. Next question, दबाव को नापा जाता है, दबाव या आप कह लें दाब, दाब को, प्रेशर को आप किससे मापते हो? तो सर प्रेशर सी, बल एवं क्षेत्रफल, P is equal to क्या होता है? F by A। F आपका फोर्स हो गया, A आपका एरिया हो गया, P is equal to F by A। Next, दबाव की एसआई यूनिट क्या है सर? अगर ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता तब तो हम लोग बार कहते, लेकिन सर ये सिर्फ बात कर रहा है प्रेशर का, इसलिए यूनिट क्या हो जाएगा? न्यूटन प्रति वर्ग मीटर, ठीक है ना। दाब का मात्रक और क्या होता है सर? तो छोटे वाले में सर इसको हम लोग पास्कल भी कहते हैं। अगर सर ये एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता तब इसका मात्रक हो जाता बार, लेकिन एटमॉस्फेरिक प्रेशर है नहीं। नेक्स्ट, इनमें से विषम को चुने, चलो विषम चुनो। अब देख लेना इसमें जो गेम चल रहा है ना वो सदिश अदिश का चल रहा है, स्केलर वेक्टर का गेम चल रहा है। बताइएगा स्केलर वेक्टर में दोस्त गति वह है, वह है, वह है, मतलब जब वह है तो हो गया सदिश, ठीक है ना। आपके गति, ताप, दाब, ठीक है ना, काम, चाल, समय, क्या इनमें कभी कहीं भी आपको वह वर्ड दिख रहा है? तो मैं यही तो ट्रिक आपको बताता हूं कि देखो वह वर्ड नहीं है और इनमें वह वर्ड है। यह सबसे बड़ा डिफरेंस है सदिश अदिश को पहचानने का। 90% क्वेश्चन पे या 99 पे अपवाद मौजूद हैं। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन क्या है?
निम्नलिखित में से कौन सा एक इस समूह से संबंधित नहीं है? फिर वही बात कि आपको आइडेंटिफाई करना है सदिश सदिश में, तो कौन सा संबंधित नहीं है? त्वरण, ठीक है ना। ये गति, समय, द्रव्यमान, ये तीनों में, अच्छा यहां भी आधा वह है, पूरा वह नहीं है, ठीक है ना। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, पानी का घनत्व तो क्या होता है? What is the density of water? दोस्तों डेंसिटी ऑफ वाटर ऑलवेज याद रखना 1000 केजी होता है, ठीक है ना। गैलन सामान्यतः इस्तेमाल किया जाता है, इसका न्यूमेरिकल वैल्यू भी पूछ देता है कि one gallon equal to how much, समझ रहे हो ना। वो मैंने आपको कई बार पढ़ाए हुए हैं, लेकिन गैलन सामान्यतः किसके लिए उपयोग किया जाता है? तो volume, as a measurement of volume, आयतन नापने के लिए लीटर में एक सौ उनसठ लीटर के बराबर होता है। नेक्स्ट, मेज पर रखी हुई पुस्तकों का ढेर के कारण हटता नहीं है। कोई मेज है, उसके ऊपर ढेर सारी पुस्तक रखी हुई है, किस कारण वो नहीं हटेगा? इनर्शिया के कारण, स्पीड के कारण, मैग्नेटिज्म या ग्रेविटी? सर जाहिर सी बात है इनर्शिया। जब तक कि उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स एग्जर्ट न किया जाए वो अपनी जगह से कहां हटेगा? न्यूटन फर्स्ट लॉ यही तो स्टेट करता है। न्यूटन के फर्स्ट लॉ से हमें जड़ता की परिभाषा, बल की परिभाषा और गैलीलियो का नियम भी। न्यूटन के फर्स्ट लॉ को ही ना लॉ ऑफ इनर्शिया के नाम से भी हम लोग जानते हैं। नेक्स्ट, चलती हुई लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या भार पड़ेगा? बहुत सोच समझ के आंसर करना, अगर जल्दबाजी में करोगे गारंटी है गलत कर दोगे। क्योंकि मैं क्यों इसको कह रहा हूं आराम से, <clears throat> रीजन है दोस्त, ये तो नहीं बताया ना कि लिफ्ट ऊपर की तरफ जा रही है या लिफ्ट नीचे की तरफ आ रही है। इसने सिंपली कहा है कि चलती लिफ्ट में व्यक्ति के वजन पर क्या असर बढ़ेगा। तो सर चलती लिफ्ट में उसका भार बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, डिपेंड करेगा कि लिफ्ट ऊपर जा रही है कि लिफ्ट नीचे आ रही है, ठीक है ना। तो अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मोहम्मद साहिल खान कह रहे हैं सर थोड़ा सा स्लो कर दीजिए, ठीक है भैया थोड़ा सा स्लो कर दिए। लो, जब कार एक मोड़ लेती है, ठीक है, वो वो एक उनका गाना था ना सनी देओल जी का कि वो सड़क पे एक मोड़ आया, वहीं पे मैं साइंस का क्वेश्चन छोड़ आया। क्यों? क्योंकि आ ही नहीं रहा था, ठीक है। तो जब कार एक मोड़ लेती है तो वह कौन सा बल है जो हमें बाहर की ओर धक्का देता है? सर पुलिस का डंडा अगर पड़ा तो अंदर की तरफ ही हम आएंगे, और अगर सर कुछ रोड पे अच्छा दिखा तो बाहर की तरफ ही हम जाएंगे, यही होता है ना। लेकिन ये तो मजाक की बात है, बताइएगा जब कार एक मोड़ लेती है तो वह कौन सा बल है? अच्छा सारे बॉयज गर्ल समझ गए होंगे कि वो कौन सा बल है जो हमें कार से बाहर झांकने पे भी मजबूर कर देता है, लेकिन ठीक है वो तो एंजॉयमेंट है, थोड़ा हंसी मजाक चलते रहना चाहिए। इसका आंसर क्या होगा दोस्त? बी, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ठीक है ना, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा कथन सीधी सड़क पर, क्वेश्चंस बहुत सोच समझ के हैं, लॉजिकल हैं, आंसर ठीक से करना। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सीधी सड़क पर एक समान त्वरण से चलने वाली कार के लिए सही है? मतलब एक समान उसका जो आपका एक्सिलरेशन है वो है, ठीक है ना। बताओ, कार का त्वरण शून्य है, कार का वेग लगातार बदल रहा है, कार का त्वरण लगातार बदल रहा है। अच्छा यहां देखो कार का वेग है तो कार का त्वरण है, बी और सी ऑप्शन में इन दो वर्ड्स का अंतर है, ध्यान से सोच करके।
वैसे दोस्त इसका सही आंसर है, अगर आप एक समान एक्सिलरेटर करके भी चलते रहोगे तो धीरे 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 उसका वेग बढ़ता रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, डेयरियों में दूध से क्रीम अलग करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली प्रक्रिया है। इसी क्वेश्चन को कभी-कभी पलट के दे देता है, बोलता है कि यह बता दीजिए कि दूध से क्रीम किस मेथड के द्वारा अलग किया जाता है, ऐसे बदल देगा या वर्डिंग ये कर देगा, तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा, सी ऑप्शन सेंट्रीफ्यूगल, ठीक है ना। नेक्स्ट, रोलर कोस्टर की सवारी में कौन सा बल कार्य करता है? रोलर कोस्टर, कई लोग नाम पहली बार सुन रहे होंगे, ठीक है, तो रोलर कोस्टर में दोस्त बी सेंट्री अभिकेंद्री, ये इसका इंग्लिश गलत है, अभिकेंद्रीय बल, ठीक है। नेक्स्ट, बल की एसआई यूनिट क्या है? बल की एसआई यूनिट सर होती है आपके आ, न्यूटन, ठीक है ना, बल की एसआई यूनिट न्यूटन। पास्कल जो लोग कह रहे हो भैया दाब की है वो, ठीक है ना, कई लोग, एक लोग का कमेंट आ गया पास्कल, अरे यार क्या कर रहे हो। किसी वस्तु के तरल पदार्थ पर रखे जाने से उत्पन्न ऊर्ध्वगामी दबाव को क्या कहते हैं? What is the upward pressure generated by an object being placed on a fluid? किसी फ्लूइड में आप रखो तो उसके ऊपर एक नीचे से फोर्स लगता है, उस फोर्स को आप क्या कहते हो? तो सर उस फोर्स को हम लोग क्या कहते हैं? Buoyant force. अब ये पानी है, इसके ऊपर कोई रखे और यहां पे बल, तो that is the buoyant force, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प घर्षण का गलत उदाहरण है? क्वेश्चन बहुत सोच समझ करके लाया हूं और आज के 150 नहीं 200 प्लस क्वेश्चन है। आज हम लोगों को कम से कम 90 से डेढ़ मिनट, 90 मिनट में 200 प्लस क्वेश्चन करने हैं, ये बात याद रखिएगा। <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प घर्षण का गलत उदाहरण है? तो सर घर्षण का गलत उदाहरण इसमें से, हाँ व्यक्ति का, सर अगर कोई यहां सामान है और यहां पे कोई व्यक्ति है, इस सामान को यदि वो उठा ले तो सर इसमें घर्षण कहां आया? सही बात है कि नहीं? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक आवर्त सारणी किसने दिया था? बस इतना ही पे रुक जाएंगे सर। आधुनिक आवर्त सारणी मोजले ने दिया था, पुरानी वाली मेंडलीफ ने दिया था, आधुनिक वाली मोजले ने दिया था। नेक्स्ट, आवर्त सारणी के न्यूनतम प्रतिक्रियाशील तत्व कौन है? The minimum reactive element. Physics से हम लोग केमिस्ट्री में इंटर कर गए, आज सारे सेक्शन को हम लोग टच किया जाएगा। आवर्त सारणी के न्यूनतम प्रतिक्रियाशील तत्व हैं सर, न्यूनतम प्रतिक्रियाशील होती है नोबल गैस। नोबल गैस वही जिनका परमाणु क्रमांक 2, 10, 18, 36, 54, 84 होता है, helium, neon, argon, krypton, xenon होता है, ठीक है, रेडॉन भी। किस तत्व का परमाणु क्रमांक 3 है सर? हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम। कहां है लिथियम? हाइड्रोजन का 3 होगा, है ना भैया? इज्जत बच गई, नहीं पता चला जल्दी जल्दी बोलने में गलत हो जाए तो तुम लोग का, का गुरु गलत हो गया ना, तो हम कहेंगे गुरु तुमसे कभी गलत नहीं हुआ है का, हम ही पैदा होते ही गलत कर दिए थे क्या? चलो अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। रासायनिक तत्वों विशेष रूप से नाइट्रोजन, फास्फोरस मिश्रित यौगिक तत्वों से पारिस्थितिकी तंत्र में संपन्न को कहते हैं। वाह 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 वाह। अगर दोस्तों कई तरीके का केमिस्ट्री में, साइंस में प्रक्रियाएं, फिक्सेशन, कार्बन फिक्सेशन प्रक्रिया। अच्छा, कार्बन से एक बात याद आया, आपसे यदि कभी पूछे कि पृथ्वी पर मौजूद एकमात्र कार्बन फिक्सेशन प्रक्रिया कौन सी है? तो कार्बन डाइऑक्साइड वाली वो फोटोसिंथेसिस है। उसके अलावा कोई दूसरी प्रक्रिया नहीं है जो कार्बन को फिक्स कर सके। इसका वैसे आंसर है यूट्रोफिकेशन, ठीक है, यूट्रोफिकेशन। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी गैस अक्रिय नहीं है? सर हाइड्रोजन अक्रिय नहीं है, आसान है। हीलियम, नियॉन, रेडॉन ये तो अक्रिय ही है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, निम्न में से किस गैस को अज्ञात गैस के नाम से जाना जाता है? सर स्ट्रेंजर गैस तो हम लोग किसको कहते हैं? जेनॉन को कहते हैं स्ट्रेंजर गैस, ठीक है ना। इसकी स्पेलिंग यहां गलत है, एक्स ई से शुरू होना चाहिए था। जेनॉन को कहते हैं स्ट्रेंजर गैस। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी धातु पारद धातु मिश्रण का गठन करती है जब इस धातु के साथ मिश्रित किया जाता है? Which of the following metal form a transparent metal mixture when it is mixed with metal? अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन जब आते हैं और आंसर ना आए तो स्क्रीनशॉट लेके रख लिया करो ताकि इनको बाद में भी देख के आप दोहरा सको। तो आंसर सही है बेटा डी, मरकरी। नेक्स्ट, सूखी बर्फ क्या है? ये एक ऐसा क्वेश्चन है यार, तुम लोग भी जानते होगे कि मतलब एग्जाम कोई भी हो, ग्रुप डी का हो, रेलवे का हो, आर्मी का रिटर्न हो या कुछ भी हो, ये क्वेश्चन पता नहीं क्यों ब्रह्मा के वाक्य के रूप में हर दूसरे से तीसरे क्वेश्चन पे दोहरा देता है, मतलब एग्जाम में। और सूखी बर्फ है क्या? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, बस नथिंग। नेक्स्ट, बर्फ को पिघलाने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? बताइएगा। बर्फ को पिघलाने के लिए, सर बर्फ को पिघलाने के लिए नमक का प्रयोग किया जाता है। लेकिन आज मैं बताऊं, जब आज मैं चाय बनाने सुबह सुबह अपने रूम पे गया तो दूध का पैकेट जम गया था, तो मैंने क्या किया, एक तो नींद लगी रहती उसी में इसी इसे करते रहो कि अरे यार अरे यार। फिर उसके बाद क्या हुआ, मैंने जो चाय के लिए पानी चढ़ाया था उसी में वो बर्फ वाला पैकेट डाल दिया। दो मिनट बाद भाई साहब एकदम कहा भैया हमको छोड़ दो, हमने कहा लो चाय बन जाओ अब तुम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोना को घोला जा सकता है। घोल कहां रहे हो भाई, हमारे इतने स्टूडेंट है, गिफ्ट कर दो। सोना को घोलने की जरूरत नहीं है, नहीं तो सोना ने खाना खाया, सोना ने खाना नहीं खाया, सोना ने पानी पिया, इन सोनाओं का क्या होगा। तो फिलहाल उस सोना के लिए हम लोग एक्वारेजिया का प्रयोग तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन इस सोना के लिए, गोल्ड के लिए एक्वारेजिया का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा जिंक का उत्तम स्रोत है? देखिए हमारे बॉडी को अलग-अलग मिनरल्स की बहुत जरूरत होती है, जिंक भी उनमें से एक है। जब से कोरोना आया है तो वो कौन-कौन सी दवा, कोई विटामिन सी खा रहा है, कोई जिंकोविट खा रहा है, लेकिन खा तो रहे हैं। तो वहां से याद रखिएगा अष्टभुज। यार एक वो मूवी है ना पंकज त्रिपाठी की, उसमें बड़ा अच्छे से बोलता है आप तो अष्टभुजा देवी की तरह काम कर रही हो, वो दोनों हाथ से रेलवे का टिकट बनाती रहती है और ये कुछ नहीं कर रहा होता है, तो उसमें बोलता है कि आप तो अष्टभुजा देवी की तरह काम कर रही है। बहुत फाइन एक्टर हैं पंकज त्रिपाठी जी, ठीक है। तो अष्टभुज ऑक्टागन। नेक्स्ट, विलवनीकरण डिसोलिनेशन क्या है? सोच समझ के आंसर करो, बताओ इसका आंसर क्या है कि विलवणीकरण या डिसोलिनेशन क्या है। तो भैया डिसोलिनेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें नमकीन पानी से खनिज पदार्थ को अलग किया जाता है। ऐसे क्वेश्चंस बेटा जरूर स्क्रीनशॉट लेकर के रख लिया करो। नेक्स्ट, नीचे दिए गए चार शब्दों में से किसी तरीके से एक समान है और एक भिन्न है, कौन सा शब्द बाकियों से भिन्न है? जिरकोनियम, सिलिकॉन, पोटेशियम और गैलियम। दोस्तों मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि पोटेशियम ही अलग है, बाकी सिलिकॉन, गैलियम, जिरकोनियम ये सब एक ही टाइप के तत्व हैं, ठीक है ना। सिलिकॉन का ही उपयोग हम लोग एज अ सेमीकंडक्टर चिप के रूप में करते हैं, आईसी चिप के रूप में करते हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन जो अलग या विषम है उसे चुनिए। सर अलग या विषम हाइड्रोजन ही है, ठीक है। नेक्स्ट, क्विक सिल्वर किसे कहते हैं? ऐसे छोटे छोटे केमिस्ट्री के क्वेश्चन आपके पेपर में रहते हैं। बताओ भैया क्विक सिल्वर किसे कहते हैं? सर हम लोग क्विक सिल्वर कहते हैं मरकरी को। उसी तरीके से कहेगा स्ट्रेटेजिक मेटल किसे कहते हैं? सर टाइटेनियम को कहते हैं। ऑयल ऑफ विट्रियोल किसे कहते हैं? एच टू एस ओ फोर को कहते हैं। सर हंसाने वाली गैस कौन सी है? Nitrous gas. तो इस तरीके के जो आठ दस फेमस वाले हैं उनको दोहरा के जरूर जाना। किस रासायनिक अभिक्रिया में भिन्न यौगिक बनाने के लिए दो यौगिकों के बीच बांड या आयनों का विनिमय होता है? ऐसे क्वेश्चंस तब सॉल्व होते हैं जब आपके इलेवन ट्वेल्थ में बेस केमिस्ट्री रहा हो। अगर नहीं है तो एक बार केमिस्ट्री की कोई स्टैंडर्ड बुक उठा करके जो फैक्ट्स होते हैं उनको देख लेना, सॉल्व हो जाएगा। इसका आंसर है दोस्त विस्थापन अभिक्रिया। क्या है इसका आंसर? विस्थापन अभिक्रिया। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसका पानी की स्थायी कठोरता को दूर करने के लिए प्रयोग किया जाता है? पानी में दो प्रकार की हार्डनेस होती है, permanent hardness, temporary hardness. Calcium carbonate के साथ चूने के पानी के साथ उबाल करके ये दोनों हार्डनेस को दूर किया जा सकता है। एक पूछता है परम्यूटेट विधि किस लिए प्रयोग करते हैं? सर परम्यूटेट विधि का प्रयोग पानी की हार्डनेस को दूर करने के लिए करते हैं। और पानी का जो हार्डनेस है दोस्त आपके परमानेंट हार्डनेस, यही है ना, परमानेंट हार्डनेस दोस्तों सोडियम और कैल्शियम के कार्बोनेट आयन के कारण होता है, ठीक है। नेक्स्ट, खाने वाले सामान्य नमक का रासायनिक नाम क्या है? सर सोडियम क्लोराइड है, NaCl। Next, खाने वाले माचिस की तीलियों में क्या लगा होता है? सर रेड फास्फोरस का प्रयोग होता है, यही होता है ना रेड फास्फोरस। ये क्वेश्चन ऐसे नहीं है कि जिन पे बहुत समय दिया जाए, इसलिए मैं भी इनको जल्दी जल्दी बता रहा हूं क्योंकि आज उद्देश्य है दिमाग को प्रैक्टिस कराने का। फिल इन दी ब्लैंक्स की उपस्थिति के कारण हमें यह गंध महसूस होती है जिससे हम एलपीजी सिलेंडर लीक होने का पता करते हैं। वास्तव में एलपीजी में कोई बुरी बदबू होती ही नहीं है। For odour smell we mix up something in LPG. और वो क्या होता है दोस्तों, आपको सभी को पता है, सल्फर के ऑक्साइड, ठीक है ना, मिथाइल मार्कप्टेन सल्फर का ही ऑक्साइड है। अब कई लोग ऑप्शन में मिथाइल मार्कप्टेन खोज रहे होंगे और वो है नहीं, तो परेशान नहीं होना है। आंसर है सी। अगला क्वेश्चन बेटा देखो, <clears throat> स्तनियों में किसका विशेष संबंध रोगाणुओं के प्रति सुरक्षा से है? Who has special relation with the protection of germs in women? तो इसका आंसर क्या है दोस्त? सी, लसिका तंत्र। ठीक है, नेक्स्ट, यहां वुमेन नहीं होगा, यहां पे आपके स्तनियों से ही तात्पर्य है। यकृत की कुफर कोशिकाओं का संबंध किससे होता है? The liver's Kupffer cells are related to, बताइएगा भाई। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों के 200 क्वेश्चन लेके आया हूं, उससे ज्यादा 200 प्लस हैं, तो आज धुआंधार है। Next sir C option phagocytosis, ठीक है, फैगोसाइटोसिस रट लेना, अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट, एंटीबॉडीज होते हैं, फैट्स होते हैं, बैक्टीरिया, प्रोटीन या नन ऑफ these. Antibody क्या होते हैं सर? एंटीबॉडी बेसिकली प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट, श्वेत रुधिर कणिकाओं का कार्य क्या है? सर आरबीसी को हम लोग एरिथ्रोसाइट्स कहते हैं, डब्ल्यूबीसी को हम लोग ल्यूकोसाइट्स कहते हैं, प्लेटलेट्स को हम लोग थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं। और श्वेत रुधिर कणिकाओं का कार्य होता है सर हमारे शरीर की रोगाणुओं से रक्षा। डब्ल्यूबीसी ही जब कम पड़ जाए या काम करना बंद कर दे तो एड्स जैसी स्थिति आ जाती है जिसमें टी लिम्फोसाइट प्रभावित होता है। नेक्स्ट, एंटीजन किसके बड़े अणु हो सकते हैं? आजकल वायरस का प्रकोप है तो इस तरीके के क्वेश्चंस ज्यादा बन सकते हैं आपके पेपर में। तो एंटीजन किसके अणु हो सकते हैं? डी ऑप्शन, इन सभी के, लाइपोप्रोटीन के, कार्बोहाइड्रेट के और प्रोटीन के, ये सब। एंटीबॉडी किसमें बनते हैं? अच्छे अच्छे क्वेश्चन है भैया, शेयर करिए। और फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, और हां कल सुबह आठ माह का, कल सुबह आठ माह का ग्यारह बजे से करंट अफेयर का सेक्शन है, ठीक है ना। और उसमें मैं छांट छांट करके अवार्ड, स्पोर्ट्स, निधन, फेमस पर्सनालिटी, आर्मी एक्सरसाइज, सारे क्वेश्चन लेके आऊंगा कल सुबह संडे को ग्यारह बजे, ताकि आपका पिछला किसी भी एग्जाम में पिछला आठ महीना ही तो आता है ऑलमोस्ट, तो कल पिछले आठ महीने का जो आप लोग चार पांच महीने पढ़ के भूल गए हो वो वो क्वेश्चन कल के पेपर में शामिल रहेंगे। शरीर की प्रतिरक्षा प्रक्रिया में प्राथमिक योगदान करने वाली कोशिकाएं होती हैं कौन सी? सर शरीर की प्रतिरक्षा प्रक्रिया में आपके लिम्फोसाइट, क्योंकि सर आरबीसी नहीं डब्ल्यूबीसी वर्क करती है और lymphocyte is the part of आपके डब्ल्यूबीसी, ठीक है ना। नेक्स्ट, हिस्टियोआइसिस होती है, बताइएगा हिस्टियोआइसिस क्या होती है? तो सर हिस्टियोआइसिस मैक्रोफेजेस होती है, ठीक है ना। कई लोगों के लिए यूनिक क्वेश्चन होगा लेकिन पढ़ लीजिए। एक जंतु के शरीर का किसी ऊतक का दूसरे जंतु के शरीर में आरोपण बिना किसी विशेष प्रबंध के तभी सफल हो सकता है जब, ठीक है ना, जब सर आपके डी ऑप्शन अंतः प्रजात वंश के एक चूहे की त्वचा का आरोपण इसी वंश के दूसरे चूहे पर करे, यह एक प्रयोग था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में ट्रैंक्विलाइजर है, ट्रैंक्विलाइजर कौन है? मतलब एक होता है ना दर्दनाशक, एक होता है ज्वरनाशक, इस तरीके की दवाएं होती हैं। तो इसमें से ट्रैंक्विलाइजर कौन है दोस्त? तो इक्वेनिल। नेक्स्ट, किस औषधि के प्रयोग से दृष्टि भ्रम होता है, ब्लाइंडनेस। कौन सी ऐसी औषधि है जो आपको ब्लाइंडनेस की तरफ ले जाएगी? याद रखिएगा टॉफ एलएसडी, ठीक है ना, एलएसडी आपको ब्लाइंड। ये chsl का क्वेश्चन है। अब आपको ना बने तो इसका मतलब यह नहीं है कि ऐसे क्वेश्चंस रहते नहीं हैं। विज्ञान की वह शाखा जिसमें जेनेटिक इंजीनियरिंग के माध्यम से मानव जाति के सुधार का अध्ययन किया जाता है, यह क्वेश्चन लोगों से बनेगा। और देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, यूफेनिक्स, ठीक है ना। नेक्स्ट, चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कैंसर एवं ट्यूमर का अध्ययन किया जाता है। बताइए कैंसर और ट्यूमर का अध्ययन किया जाता है, वह शाखा आपसे पूछ रहा है। सर जाहिर सी बात है ऑन्कोलॉजी, ठीक है ना, ऑन्कोलॉजी। नेक्स्ट, हिप्टोलॉजी का संबंध किससे है? सर हिप्टोलॉजी का संबंध है यकृत का अध्ययन, ठीक है ना, हिप्टोलॉजी डिपार्टमेंट यकृत। नेक्स्ट, मैड काउ रोग जो विगत वर्षों में गायों को पगलाने के लिए बहुत चर्चित रहा, मतलब उसमें गाय अपने मानसिक स्थिति को खो देती थी, किसके द्वारा फैलाया जाता है? मैड काउ रोग। तो मैड काउ रोग दोस्त एक प्रियॉन के द्वारा फैल रहा था, ठीक है ना, एक प्रियॉन के द्वारा। नेक्स्ट, लसिका गांठें किसे नष्ट करने में सहायक होती हैं? ठीक है ना, लसिका गांठें किसे नष्ट करने में सहायक होती हैं? तो सर लसिका गांठें आपके इंफेक्शन ऑफ बैक्टीरियाज को नष्ट करने में सहायक होती है। नेक्स्ट, भोजन के साथ शरीर में पहुंचने वाले रोगाणु कैसे नष्ट किए जाते हैं? सर भोजन के साथ जो शरीर में रोगाणु पहुंचते हैं वो शुरुआत में HCl, हमारे पेट में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भी मौजूद होता है जिसके द्वारा नष्ट कर दिए जाते हैं। हमारे शरीर में इनमें से किन अंग में किन कोशिकाओं द्वारा प्रतिरक्षी पदार्थ अथवा एंटीबॉडीज बनाए जाते हैं? चूंकि ऑप्शन लंबा है तो थोड़ा आपको पढ़ करके आंसर करना होगा। बेटा आंसर करिए यार, देखो जो कोशिश करेंगे ना, जो जूझेंगे ना, उन्हीं को कुछ हासिल होगा। बिना मेहनत के आज तक किसी को कुछ नहीं मिला है तो हम आप क्या चीज है। तो do your part, do your karma and believe God, ठीक है ना। इसका आंसर क्या होगा? C option, by lymphocyte in the thymus. चेचक के टीके से शरीर में पहुंचाते हैं, बताइए small pox vaccine deliver to the body क्या पहुंचाता है? तो सर वो हमें पहुंचाता है प्रभावहीन संबंधित विषाणु, ठीक है। नेक्स्ट, निश्चेत प्रतिरक्षा की स्थापना के लिए किसके इंजेक्शन दिए जाते हैं? यदि किसी को आप वो एनेस्थीसिया की स्थिति समझते हो ना, तो सर हम किसका देते हैं? एंटीबॉडीज का देते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो बन नहीं रहे होंगे कई लोगों को। नेक्स्ट, अगला, लौह का सबसे अधिक मात्रा किसमें पाया जाता है? आप थोड़े से बायो के प्लांट से रिलेटेड क्वेश्चन। लौह का अंश सबसे अधिक पाया जाता है सर हरी सब्जियों में। प्रोटीन एवं वसा दोनों किसमें पाया जाता है? सिर्फ ना प्रोटीन पूछा है ना सिर्फ वसा पूछा है, दोनों किसमें पाया जाता है? तो भैया आंसर होगा मूंगफली में। हां, सिर्फ प्रोटीन की बात करता तो आप सोयाबीन कर सकते थे। निम्न में से किस फल में लौह प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? आयरन। देख लेना दोस्त, इनमें से कई लोग गलत करने वाले हैं, ठीक है ना।
D A G O R, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? करौंदे में, ठीक है ना। गूसबेरी में सबसे ज्यादा आयरन है जितने ये हैं, ठीक है। अच्छा मैं एक बात बताऊं, जैसे वो बच्चे जो सीबीएसई एनसीईआरटी के होते हैं उनको तो ये वर्ड मीनिंग खूब रटी रहती है बचपन में। हमसे जब एक बार किसी ने बोला था कि तुम्हें क्रॉनबेरी का जूस पीना होगा, गूसबेरी का जूस पीना होगा, हम सोचते साला आम, अमरूद, केला, लहसुन, प्याज तो सुने थे, ये गूसबेरी या कॉर्नबेरी कहां से आ गया भैया? तो कसम बता रहे बड़ी बेइज्जती अंदर अंदर फील हुई थी। लेकिन फिर अब यार वो बात मतलब समझ रहे हो, पांचवी छठवीं का है, डॉक्टर बोल दिए, हम भी बैठ के सुन लिए। हम रास्ते में ये सोचते आ रहे थे यार कहीं पापा पूछ ना दें कि ये क्या बोले हैं, जरा उसका मीनिंग बताओ तो, क्योंकि भैया उनका फीस लग रहा है, उनको लगेगा साला इसके ऊपर खर्च करना बर्बाद हो गया भाई, ठीक है। गेहूं में रोटी बनाने के गुणों को प्रभावित करने वाला पदार्थ है, बताइए जरा। अच्छा ठीक है प्रदीप जी, आपका कमेंट मैंने पढ़ लिया है, अब रिवाइज करना। गेहूं में रोटी बनाने के लिए कौन सा जिम्मेदार होता है? ग्लूटीन नाम का पदार्थ। नेक्स्ट, सर्वाधिक प्रोटीन किस मात्रा में किसमें होती है? सर इसमें होती है सोयाबीन में, ठीक है ना। अब ये तो आंसर आसान आसान है ना। नेक्स्ट, पालक के पत्तों में निम्नलिखित में से किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? कसम से आजकल मैं एक बात बता दूं, मेरे यहाँ जो कुक खाना बनाने आता है ना, पालक की बहुत अच्छी सब्जी बनाता है भाई। मतलब मैं किसी दिन रेसिपी शेयर करूंगा तुम लोग से कि कैसे वो पालक सिर्फ बहुत अच्छे से बना लेता है। आंसर वैसे इसका है आयरन, ठीक है ना। समय समय पे जो लोग पालक न खाते हो दोस्त, कम से कम उसको उबाल करके उसका पानी हफ्ते में एक दो बार जरूर पी लिया करो, ठीक है ना। नेक्स्ट, हरित क्रांति में प्रयुक्त मुख्य पादप फसल कौन था? सर वो तो था मैक्सिकन गेहूं। ये इकोनॉमिक्स में भी पूछता है कि द्वितीय हरित क्रांति में या हरित क्रांति में सबसे ज्यादा किस फसल पे प्रभाव पड़ा, तो दैट इज आंसर गेहूं। पुदीना के निम्नलिखित भागों में से किस एक में तेल का अधिकतम प्रतिशत पाया जाता है? तेल का मैक्सिमम परसेंटेज पाया जाता है बेटा उसकी पत्ती में, ठीक है ना। नेक्स्ट, केसर मसाला बनाने के लिए पौधे के निम्नलिखित में से किस भाग का उपयोग किया जाता है? भाई बॉटनी के भी क्वेश्चन होने चाहिए ना, physics Chemistry बायो और बॉटनी। तो अब आपके सामने बॉटनी के क्वेश्चन चल रहे हैं, आंसर करिए। इसका राइट आंसर है बेटा उसके स्टिग्मा से, ठीक है ना। नेक्स्ट, प्रोटीन की अधिकतम मात्रा पाई जाती है सर सोयाबीन में। मध्य प्रदेश सोयाबीन के प्रोडक्शन में नंबर वन है, इसीलिए मध्य प्रदेश को बेटा सोया प्रदेश भी कहते हैं। लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण क्या है बताओ? लहसुन की अभिलाक्षणिक गंध का कारण क्या है? तो सर उसमें घुले हुए सल्फर के यौगिक। प्याज का अगर पूछता कि आंसू आ रहा है तो क्या है, तो भैया फास्फोरस उसका कारण हो जाता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन लौह का अच्छा स्रोत है? सर वो नहीं <laughs> ये जब होता था हम लोग दो चीजों का बहुत मजा लेते हैं। जैसे बोले कि तुम्हारे में आयरन की कमी है तो भैया सरिया खा लो, आयरन की कमी पूरी हो जाएगी। या वो कहते हैं कि यार तुम अंदर से मजबूत नहीं हो, तो उसके लिए नहीं होता कि कौन बांगर सीमेंट बनाए आपको अंदर से मजबूत, अंबुजा सीमेंट है। तो लौ का अच्छा स्रोत कौन सा है? फिलहाल तो चलो पालक है, लेकिन भैया लोहे से ज्यादा लौ का अच्छा स्रोत कौन सा हो सकता है? चुकंदर के किस भाग से शक्कर प्राप्त किया जाता है? हम तो साला हमेशा बनिया की दुकान से शक्कर प्राप्त किए हैं, आज पता चल रहा है कि चुकंदर से भी है। आज तुम लोग चुकंदर लेके बैठना और शक्कर निकाल के मानना। वैसे इसका आंसर जड़ है, ठीक है ना, इसका आंसर क्या है? जड़ सही है। नेक्स्ट, करक्यूमा डोमेस्टिका के किस भाग से हल्दी प्राप्त होती है? सर किचन में एक डिब्बा रखा होगा, पीला पीला कलर का होगा सर, पाउडर के फॉर्म में हल्दी प्राप्त होती है। ये सब क्या बवाल पढ़ा रहे हो, करक्यूमा डोमेस्टिका, डोमेस्टिका है सर। तो आइए फ्रॉम द प्रकंद, ठीक है ना, मोमेंट नहीं प्रकंद से। यहां के क्वेश्चन इजी वाले एक आते हैं कि वो इनमें से जड़ कौन सा है, तना कौन सा है, वो वाला जरूर देख लेना। जैसे जियोग्राफी में खरीफ और रबी की फसल में कंफ्यूजन अक्सर होता होगा तुम लोगों को, वैसे ही मैं बताऊं कि ये जड़ और तना कौन से हैं उसमें भी कंफ्यूजन होता है। आम किस कुल से संबंध रखता है? सर जिस भी कुल से संबंध रखता है, मौसम आ गया है, खाएंगे जरूर, डी ऑप्शन एनाकार्डिएसी। अच्छा साइंटिफिक नाम उसका याद रखना, मैग्नीफेरा इंडिका, ठीक है ना। आम भारतीय फलों का राजा है। अच्छा भारतीय फलों की रानी किसको कहा जाता है? राजा सभी को पता है कि फलों का राजा आम। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए फलों की रानी किसको कहा जाता है, एग्रीकल्चर का एक क्वेश्चन। तो दोस्तों याद रखना फलों की रानी लीची को कहा जाता है, ठीक है ना, फलों की रानी लीची को कहा जाता है। गरीबों का सेब किसे कहा जाता है? गरीबों का सेब अमरूद को कहा जाता है। ऐसे भी फैक्ट्स याद रखना। वीलो की लकड़ी प्रयुक्त होती है, सर वीलो की लकड़ी प्रयुक्त होती है आपके क्रिकेट के बल्ले बनाने में, ठीक है ना। सिनकोना की छाल दवा बनाने में, वीलो की लकड़ी क्रिकेट का बल्ला बनाने में। लाल चना क्या है? इनमें से आप लाल चना किसे कहोगे, बताइए इसका क्या आंसर होगा? तो लाल चना सर हम लोग आपके अरहर की दाल को कहते हैं, ठीक है ना, अरहर की दाल को कहते हैं लाल चना। निम्न में से कौन सा पौधा सर्पगंधा कहलाता है? कसम से रामदेव जी एकदम कूद के इसका आंसर देते, पांच छह बार करते और कहते कि यार सर्पगंधा आ गया है, मैं इसको इतने बड़े डिब्बे में रख के भेज दूंगा, आप लोग को कोरोना होगा ही नहीं। एक साल पहले ही कोरोनिल पता नहीं क्या क्या लॉन्च कर दिए थे, कहते भारत कोरोना मुक्त हो गया, पता नहीं कब मुक्त हो गया भारत कोरोना मुक्त। राउल्फिया, ठीक है ना, सर्पगंधा। नेक्स्ट, हींग प्राप्त होता है फिरुला असाफोटिडा पौधे के किस भाग से? आज पहली बार पता चला कि हींग के पौधे का नाम इतना टफ है। पेट में दर्द हुआ, मम्मी बोली थोड़ा सा हींग खा लो, ठंड लग गया होगा, लेकिन आज भैया पता चला कि हींग इतना बड़े पौधे से। अच्छा आज अपने मम्मी से हम लोग बोला जाएगा थोड़ा सा फिरुला असाफोटिडा का वो जो थोड़ा सा एलिमेंट है वो दे दो मम्मी, कसम से उड़ता हुआ चप्पल आएगा और उससे बचना पड़ेगा कि यार ये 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 क्या मांगा है ये। तो वो अच्छा तुम लोगों के ऊपर मम्मी पापा ने कभी वो जो उड़ती हुई एरोप्लेन है फेंक करके चलाई है कि नहीं? कसम बताना, मैं बताता हूं, मेरे ऊपर तो चला है भाई बचपन में।
पांचवी छठवीं में जब मम्मी के रेंज से दूर हो जाओ तो वहां जो रखा रहता था वही चल जाता था और वो उछड़ते हुए आता था, कभी कभी लग जाता था और कभी कभी साइड से, और जब साइड से पास होता था तो एक जंग जीतने वाली मुस्कान रहती थी, आठ साला बाजी मार ले गए। <laughs> फिलहाल फिलहाल इसका आंसर बताओ तो जिनके ऊपर इसका आंसर क्या होगा सर? इसका आंसर हो जाएगा हींग है ना, तो हींग किस भाग से प्राप्त होता है? जड़ से प्राप्त होता है, ठीक है ना, जड़ से प्राप्त होता है। नेक्स्ट, मक्का के दाने से निकाला जाता है, it is exerted from corn grains. English वाले से समझोगे तो इसका आंसर आपको ज्यादा क्लियर होगा, ठीक है ना। तो इसका आंसर मक्का के दाने से जिएटीन निकाला जाता है। नेक्स्ट, स्वाद किस प्रकार की संवेदना है? स्वाद जो हम लोग टेस्ट करते हैं वो किस प्रकार की सेंसेशन है? तो स्वाद जो है सर वो एक केमिकल सेंसेशन है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नदी अंधता। अब ये नाइट ब्लाइंडनेस की बात नहीं है बेटा, ये बात है रिवर ब्लाइंडनेस किसके कारण होता है? तो रिवर ब्लाइंडनेस दोस्त होता है, एक कीट होता है जिसका नाम है डांस या फिर नेट, ठीक है ना। डांस पे चांस की बात अब नहीं है, नदी में जाके कभी डांस मत करना, नहीं डांस नाम का कीट काटेगा और रिवर ब्लाइंडनेस हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एथलीट फुट नामक बीमारी किसके द्वारा होती है? सर ये होती है फंगस के द्वारा, और फंगस के द्वारा बाल्डनेस भी होता है, मतलब गंजापन। अरे यार अपना हम बाल छू लें, गंजापन होता है, खाज होता है, और आपके दांत जैसी बीमारियां होती हैं, अस्थमा जैसी बीमारियां, सब फंगल डिजीज हैं, ठीक है। नेक्स्ट, सोरिएसिस किस अंग की बीमारी है? सर सोरिएसिस आपके स्किन की बीमारी है। वैसे ही एक बीमारी पूछता है बेटा ट्रेकोमा, जल्दी से बताइएगा ट्रेकोमा यही चार ऑप्शन में से किसकी बीमारी है? तो दोस्तों याद रखना ट्रेकोमा आपके आंख की बीमारी है, ठीक है ना। नेक्स्ट, अश्रु या लैक्राइमल ग्रंथि मनुष्य में कब सक्रिय होती है? जब आप बच्चे पैदा होते हैं ना तो वो रोते हैं तो उनके आंख से आंसू नहीं आता। आप नोटिस करिएगा, मैंने भी ये एक आध दो बार नोटिस किया कि इमीडिएट जो पैदा हुआ बच्चा है दो चार दस दिन का, उसको आंसू नहीं आता है, क्योंकि बेटा वो जन्म के लगभग चार महीने के बाद ही लैक्रिमल जो है वो डेवलप होती है। नेक्स्ट, सलकाओं में कौन सी पिगमेंट पाई जाती है? ठीक है ना, सलकाओं में, रॉड्स में तो भैया पाई जाती है आपकी रिटेनिन। नेक्स्ट, आंतरिक कर्ण का, कर्ण मतलब कान, ठीक है ना, कर्ण कान, आंतरिक कान का कौन सा भाग सुनने से संबंधित होता है? तो सर कान का आंतरिक भाग कोकिलिया, ठीक है ना। स्टेप्स, मैलियस और इंकस, दो दो की संख्या में ये हमारे कान में पाई जाने वाली हड्डियों के नाम है, स्टेप, स्टेप्स, मैलियस और इंकस, ठीक है ना। अब उसी में आप लोग उसको स्टेपीज कहते हो कि सबसे छोटी हड्डी है सर। नेक्स्ट, नाक से रुधिर का बहना कहलाता है कि ये कहीं से मार खा के आया है, इसके नाक से रुधिर बह रहा है। भाई नाइन टेंथ में अगर नाक से बाहर ऐसे ऐसे करते हुए आ गए हाथ साला कल छोड़ेंगे नहीं तुमको, तो हमको तो लगता है कि मार खाया हुआ है, लेकिन फिर भी नाक से रुधिर बहना एपिटैक्सिस कहलाता है।
तो अब जब कभी कुछ हो जाए तो अपने जो हम लोग के दोस्त रहे ना उनसे मतलब एकदम मस्त बोला करो, यार आज सुबह से एपिटैक्सिस हो रहा है, कसम से वो तुमको ऐसे शब्द सुनाएगा ना कि तुम्हारी आत्मा शांत हो जाएगी जब तुम उसको एपिटैक्सिस कहोगे। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। वर्णांधता पुरुषों में होता है, स्त्रियों में नहीं। एकदम सही बात है, हम ही लोग आंख के अंधे होते हैं। रतौंधी वृद्धों को होती है, युवाओं की नहीं। नहीं नहीं, मैंने अपने ऐसे कई दोस्तों को देखा है जिनको दिने में नहीं दिखता है। अब आके देखते हैं उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है। मात्र एक सही है। देखो हम कहे थे ना, मेरे कई ऐसे दोस्त हैं जो दिन में ही नहीं देख पाते, उनका चश्मा उश्मा इधर उधर कर दो ना तो उनको दिन में ही नहीं दिखता, क्या सही है क्या गलत है। भावनाओं को समझो। अगला, भारत का पहला त्वचा बैंक बन रहा है। कहां बन रहा है भारत का पहला त्वचा बैंक? ठीक है ना, तो भैया भारत का पहला त्वचा बैंक कोलकाता में। राजाओं का शहर कोलकाता, नवाबों का शहर लखनऊ, महलों का शहर कोलकाता, ठीक है ना। ये चीजें स्टैटिक पोर्शन से। नेक्स्ट, मूत्रालयों के पास प्राय नाक में चुभने वाली गंध का कारण है हम लोग की गंदी आदत। वहां भाई जाकर के यूरिन कर दिया ना, वहां पे कोई केमिकल का उपयोग हो रहा है ना पानी का उपयोग हो रहा है, तो बदबू तो आएगी ही ना, लेकिन उसका कारण है भाई अमोनिया, ठीक है ना। नेक्स्ट, अच्छा एक क्वेश्चन ऐसा आता है कि यूरिन का येलो कलर किस केमिकल की उपस्थिति कारण, तो यूरोक्रोम की उपस्थिति कारण। और यूरोक्रोम और आपके <clears throat> छोड़ो उसको नाम नहीं लेना, ठीक है। स्तनपाइयों में स्वेद ग्रंथियां मूलतः संबंधित हैं, ठीक है ना। जो मैमल्स में दोस्त जो स्वेट ग्लैंड होती हैं वो किससे संबंधित होती हैं, तो थर्मल रेगुलेटेड। भाई पसीना बाहर आता अपने शरीर के ताप को ही ना नियंत्रित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के अंगों में से कौन एक हानिकारक विकिरणों से सुप्रभाव्य है? Which one of the human organ is not susceptible to harmful radiation? भैया हार्मफुल रेडिएशन से आंख, ठीक है। नेक्स्ट, एनोसीमिया क्या है? एनोस्मिया क्या है बताइएगा, एनोस्मिया क्या है? तो भैया एनोस्मिया है आपके लैक ऑफ ऑल्फैक्टरी सेंसेशन, ठीक है। नेक्स्ट, लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं कहां पाई जाती? ये क्वेश्चन बायो में, बायो के टीचरों का फेवरेट होता है, ठीक है ना। वो ऐसा चीज पूछेंगे जो आप सुने ना हो और उनको ताली बजाने का मजा आ गया, क्वेश्चन दिए कर नहीं पाया। खैर इसका आंसर है बेटा अग्नाशय में अप्रणाल ग्रंथियां, non diabetic gland in the pancreas. Next, यदि किसी व्यक्ति का रुधिर दाब बहुत कम हो गया है तो इनमें से कौन सा हार्मोन देने पे उसके लाभ होगा? सर उसको कोई ऐसी सूचना दे दो कि उसको लाभ हो जाए। जैसे अभी कोई हो और तुम लोग को सूचना दे दो कि लो chsl कैंसिल, बस तुम लोग के लिए ब्लड प्रेशर ऐसे ही बढ़ जाएगा कि अरे यार ये कैंसिल हो गया क्या? नहीं, ऐसा कुछ है नहीं। इसका आंसर होगा एड्रीनल। एड्रीनल आप जानते हो कि सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछा जाने वाला हार्मोन यही है। नेक्स्ट, किस लक्षण में हार्मोन्स एंजाइम से भिन्न होते हैं? In which symptoms are hormone different from enzyme? Hormone enzyme से भिन्न होते हैं। तो बताइएगा भैया इसका सही आंसर क्या है? They are not all proteins, ये सब प्रोटीन नहीं है, ठीक है ना। ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़ना, सेंस समझ में आएगा। नेक्स्ट, शरीर में उपस्थित समन्वय तंत्र है, the synchronism mechanism present in the bodies. भाई समन्वय तंत्र तो आपके तंत्रिका एवं अंतःस्रावी तंत्र ही होते हैं। अंग जिसमें वृद्धि हार्मोन बनता है वो कौन सा? नहीं, एक हार्मोन है एसटीएच हार्मोन, सोमैटोट्रोपिक हार्मोन, जिसकी वजह से वृद्धि बहुत ज्यादा होती है, न रहे तो ड्रॉफिज्म हो जाता है। तो दोस्तों उसका आंसर क्या है? पीयूष आपके काय। वैसे यहां पीयूष नहीं होना चाहिए था, पिट्यूटरी ग्लैंड होना चाहिए था, ठीक है ना, पिट्यूटरी ग्लैंड होना चाहिए था, वो तो ट्रांसलेशन मिस्टेक है, ठीक है, लेकिन ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट, रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ने को क्या कहते हैं? रुधिर में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ने को क्या कहते हैं सर? उसको हम लोग कहते हैं सी ऑप्शन, हाइपरग्लाइसीमिया, ठीक है ना। सौ क्वेश्चन होने के बाद पहली बार बोलने जा रहा हूं कि भाई लाइक की संख्या आपके प्रेजेंस की आधी है। एक रिक्वेस्ट है यार, इतने क्वेश्चन टाइप करने में भी इतना मेहनत लगता है ना, प्लीज एक बार लाइक करिए और शेयर कर दीजिए, क्योंकि क्वेश्चन अभी आधे हुए हैं, आधे अभी बचे हैं। नेक्स्ट, रासायनिक रूप से इंसुलिन होता है। दोस्तों रासायनिक रूप से इंसुलिन एक प्रोटीन होता है। नेक्स्ट दोस्तों, ये वरदान बैच, ये मेरा पेड बैच है, इस कोड के जरिए आपको 77% ऑफ पे मिल जाएगा। अभी आपकी जीडी की वैकेंसी है सीबीटी 2 के लिए, या फिर आप कोई भी एग्जाम दे जिसमें gs पूछ रहा हो या ग्रुप डी। बेटा मैं आपको वादा करता हूं कि इस बैच में मैं थियरी के माध्यम से पढ़ाऊंगा, physics, chemistry, bio, history, polity, geography सब पढ़ा रहा हूं। जुड़ जाना इस बैच से, वादा है चाहे किसी स्टेट का कोई भी एग्जाम हो जिसमें gs आएगा, ssc का हो या फिर आपके एमटीएस या ग्रुप डी या जीडी की वैकेंसी, आपको इतने आसान भाषा में समझाऊंगा दोस्त कि आपको इस कोड के उपयोग करने के बाद, इस ऑफ के लेने के बाद लगेगा यार कि छह सब्जेक्ट साढ़े पांच सौ रुपए में सर मजा आ गया, मस्त पढ़ाए, ठीक है। भरोसा मेरा रखना, निश्चित अपनी जबान पे मैं आपको एक एक चीज को कॉन्सेप्ट के थ्रू समझाऊंगा। नेक्स्ट, बायोगैस मुख्यतः होती है, बायोगैस मेनली कंसिस्ट ऑफ, बताइए बायोगैस क्या होती है? बायोगैस बेटा कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन का कॉम्बिनेशन है। नेक्स्ट, ईडन गैस एक एलपीजी मिश्रण है, Indane gas has a LPG मिश्रण। तो भैया एल ब्यूटेन और भाई यार ये पूछना चाह रहा है कि किसका मिश्रण है, क्वेश्चन नहीं क्लियर हुआ तो ये बस पूछना चाह रहा है। नेक्स्ट, खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली <clears throat> मुख्य गैस कौन सी है? खाना बनाए जाने वाले प्रयोग मुख्य गैस कौन सी है? C option methane. नेक्स्ट, तरलीकृत पेट्रोलियम गैस एलपीजी का मुख्य आधार घटक क्या है? एलपीजी का मेन कंपोनेंट क्या है? सर मेन कंपोनेंट है ब्यूटेन। ब्यूटेन प्रोपेन है, लेकिन ब्यूटेन का परसेंटेज ज्यादा होता है। एरोसॉल उदाहरण है, aerosol is an example of. इस तरीके के छोटे छोटे क्वेश्चन मेरे भाई मेरे बंधु पढ़ के जाना, नहीं दिक्कत हो जाएगी। एरोसॉल एग्जाम्पल है स्मोक का, धुआं का, ठीक है ना। Next question, litmus is obtained. Litmus, अब एक बात जरा समझना होगा कि लिटमस हमें कहां से प्राप्त होता है? तो सर लिटमस हमें प्राप्त होता है डी ऑप्शन लाइकेन से। लाइकेन की छाल कहां से प्राप्त होती है? लिटमस, ये आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट, वह चुनिए जो मिश्रण नहीं है। Choose one that does not a mixture, ठीक है, that does not a mixture and answer is what? C, LPG है। Choose one that does not, वह चुनिए जो मिश्रण नहीं है, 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 है। ये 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 क्वेश्चन कुछ पच नहीं रहा है यार, इस क्वेश्चन में कुछ दिक्कतें हैं, देखेंगे इनको। जल के आयनी गुणनफल का एकक है, ये क्वेश्चन ही नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन उसका एकक क्या है बेटा, वो नहीं आपसे पूछता रहता है, वो विमीय सूत्र वगैरह। नेक्स्ट, शुद्ध जल का पीएच कितना होता है? शुद्ध जल का पीएच होता है आपके सेवन, सात से कम एसिड, सात से ज्यादा बेस, सात वाले शुद्ध जल वही आप पीते हो। सामान्य गैस का समीकरण है, गैस के कई नियम है, बायल्स का नियम, चार्ल्स का नियम, अवोगाद्रो का नियम, और गैसीय समीकरण क्या है? PV is equal to nRT, ठीक है, PV is equal to nRT. पांकिल जल which is use for sedimentation of turbid water, पांकिल जल के निस्सादन के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो दोस्त हम लोग प्रयोग करते हैं सिंपल फिटकरी का, एलम, पोटास एलम। हम लोग एलम किसको कहते हैं? फिटकरी को। फिटकरी का chemical formula K two S O four, A L two S O four, thrice twenty four H two O. रट लेना, कभी कभी तुक्के के तौर पे यह क्वेश्चन आता है और आप एक नंबर पा जाओगे। अशुद्ध कपूर को शुद्ध किया जा सकता है, इंप्योर कपूर इज प्योरीफाइड, ठीक है ना। तो आपको प्योरीफाइड किया जाता है बाई प्रीशिएशन या ऊर्ध्वपातन द्वारा। पायस एक कोलाइड घोल है, an emulsion is a colloid of what? B, fluid in fluid, ठीक है। नेक्स्ट, दूध एक ऐसा कोलाइडी तंत्र है जिसमें, दूध एक ऐसा कोलाइडी तंत्र है बेटा जिसमें आपके वसा को पानी में परिक्षेपित किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन प्राकृतिक ईंधन है? मतलब नेचुरली आपको एनवायरमेंट में वो प्राप्त होता है, प्राकृतिक ईंधन है आपके पेट्रोलियम, ठीक है ना। पेट्रोलियम, कोल गैस हमें बुलाना है अगर क्योंकि आप, अच्छा आप कई लोग कंफ्यूज मत होना, पेट्रोलियम प्राप्त होता है फिर हम लोग उसको केमिकल के माध्यम से परिसंस्कृत कर करके यूज करते हैं, लेकिन वो प्राप्त तो नेचुरली ही होता है, उसका हम लोग जो केमिकल प्रोसेस फर्दर आगे बढ़ाते हैं ताकि एकदम प्योर फॉर्म में हम उसको ज्यादा से ज्यादा उपयोग कर सकें। डीजल इंजन में कौन सा ईंधन है? The fuel used in diesel engine. दोस्तों याद रखिएगा ए, डीजल वेपर एंड एयर, ठीक है ना। डीजल, आप डीजल में पेट्रोल तो नहीं डाल दोगे ना, डीजल के इंजन में वायु और पेट्रोल तो नहीं डालोगे ना, सिर्फ डीजल और वाष्प। नेक्स्ट, स्वचालित वाहनों में प्रदूषण नियंत्रण हेतु प्रयुक्त सीएनजी में मुख्यतः क्या होता है? कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, सीएनजी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा कर रहा है पॉल्यूशन को समाप्त करने में। और सीएनजी में क्या होता है दोस्त? मुख्य रूप से मीथेन होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चलो एक बार पढ़ लेते हैं। कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस जीवाश्म ईंधन है, गैसोहॉल बेंजीन तथा अल्कोहल का मिश्रण है। इस क्वेश्चन को आपको पढ़ना पड़ेगा, बिना पढ़े आप इसका आंसर आसानी से नहीं कर सकते हो। इसका सही आंसर है बेटा डी, ठीक है ना। एक, तीन तथा चार सही है। कोयला, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस जीवाश्म ईंधन है। भूतापीय ऊर्जा एक अपारंपरिक स्रोत है। गोबर गैस में, हाँ बस गैसोहॉल, बेंजीन तथा अल्कोहल नहीं। ऑयल ऑफ विट्रियोल किसे कहा जाता है? ऑयल ऑफ विट्रियोल बेटा कहा जाता है आपके H2SO4 को। प्रैक्टिस कर लो, सो छोड़ करके जाके बैठे रहने का, मोबाइल चलाने का, इधर उधर टाइम पास मत करना दोस्त, क्योंकि आज आप समय को बर्बाद करोगे, कल जब समय बर्बाद करने पे आता है ना तो कहीं का नहीं छोड़ता है। भगवान न करे कि ऐसा कभी किसी के साथ हो कि समय उसे बर्बाद करने लगे जो आज अपना समय बर्बाद कर रहा हो, ठीक है ना। नेक्स्ट, सीमेंट की खोज किसने की? हो सकता है किस्मत साथ दे दे और कल परसों chsl के पेपर में सीधा यही क्वेश्चन आ जाए और आप दो सेकंड में आंसर करके आगे बढ़ जाओ। ये हमें आपको नहीं पता, कर्म करना अपने हिस्से में है और वो हम लोग किया जाएगा, उसके लिए जूझा जाएगा। मिट्टी के तेल के क्वथनांक को किस ताप परिसर द्वारा दर्शाया जाएगा? मिट्टी का तेल जिसे हम लोग केरोसिन ऑयल भी कहते हैं, उसे हम लोग दोस्त डेढ़ सौ डिग्री सेंटीग्रेड से तीन सौ डिग्री सेंटीग्रेड पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, टरबाइन व डायनेमो में बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं? मतलब डायनेमो, ऐसे भी इस क्वेश्चन को पूछ सकता था कि डायनेमो किस एनर्जी को किस एनर्जी में परिवर्तित करती है, तो आंसर इज सी, मैकेनिकल, ठीक है ना। नेक्स्ट, डायनेमो का कार्य है। अब देखो वही बात आ गया ना घुमा करके कि भाई किस टाइप से क्वेश्चन पूछ सकता है, वो भी तो डिस्कस होना चाहिए। तो डायनेमो कार्य करता है मैकेनिकल ऊर्जा को इलेक्ट्रिकल ऊर्जा में कन्वर्ट कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन पिन बिजली के प्लग में सबसे लंबी पिन को जोड़ना चाहिए। इस तरीके के जो प्रैक्टिकल लाइफ के क्वेश्चंस हैं वो आपके पेपर में खूब पूछते हैं, तो एक एफर्ट पुट करिए, वो तीन पिन वाला नहीं होता है, तो याद रखना दोस्त, आपके जो तीन पिन बिजली के प्लग में दोस्त फ्रॉम द बेस, आधार सिरे से। नेक्स्ट, गैल्वेनोमीटर के द्वारा पता लगाया जाता है। गैल्वेनोमीटर, सर गैल्वेनोमीटर के द्वारा हम आपके करंट का पता लगाते हैं, ठीक है ना, धारा या करंट का पता लगाते हैं। नेक्स्ट, बिजली का सुचालक है, is a conductor of electricity. बिजली का सुचालक कौन है इसमें से बताइएगा सर? बिजली का सुचालक ग्रेफाइट है, ठीक है ना। मिट्टी का तेल, कागज या शुष्क वायु नहीं, लेकिन ग्रेफाइट है। अच्छा, ऑप्शन एकदम यूनिक टाइप के थे ना, यहां पे पानी, लोहा, लकड़ी नहीं था ना। नेक्स्ट, वीडियो टेप का आविष्कार किया था, बताइएगा वीडियो टेप का आविष्कार किसने किया था? याद रखना बेटा, वीडियो टेप का आविष्कार चार्ल्स गिन्सबर्ग ने किया था। कुछ आविष्कार हो जाए। विद्युत आवेश, इलेक्ट्रिकल चार्ज का एकक या यूनिट या मात्रक क्या है? तो सर उसका मात्रक होता है कूलाम, ठीक है। नेक्स्ट, एक युक्ति जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है उसे क्या कहते हैं? सर इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल में कन्वर्ट करता है मोटर, ठीक है ना। इलेक्ट्रिकल एनर्जी आप उसमें पुट करते हो, स्विच ऑन करते हो, वो मैकेनिकल में कन्वर्ट करता है और आपको आउटपुट देने लगता है। बहुल मापी, what is a polymeter use to measure? Polymeter का उपयोग हम क्यों करते हैं? धारा को मापने में, धारा यहां करंट है, ठीक है ना, वोल्टेज को मापने में, रेजिस्टेंस को या इनमें, sir all of these, all of these हम पॉलीमीटर का प्रयोग कर लेते हैं। नेक्स्ट, सेमीकंडक्टर का एक उदाहरण है। सेमीकंडक्टर क्या होता है sir? A material whose electrical property lies between insulator and conductor, that thing called as a semiconductor. अब ये extrinsic, intrinsic, P type, N type, आप कभी इंजीनियरिंग करना या जो लोग किए होंगे उनको समझ में आ गया होगा कि ये मैंने बोला क्या। ओवरऑल सेमीकंडक्टर का इसमें अच्छा उदाहरण है आर्सेनिक, सिलिकॉन हुआ, आर्सेनिक हुआ, गैलेनियम हुआ, ये सब है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी धातु रोशनी के बल्बों में फिलामेंट के रूप में प्रयोग की जाती है? सर जाहिर सी बात है टंगस्टन का प्रयोग होता है। विद्युत बल्ब के अंदर कौन सी गैस होती है? ये वाले क्वेश्चंस अक्सर आते हैं और लोग इस पे बेट डिबेट भी करते हैं। भाई जो आधुनिक समय में विद्युत बल्ब है उनके अंदर कुछ और है और शुरुआती समय में जो विद्युत बल्बों का प्रयोग हुआ उनके अंदर कुछ और था। अब ये डिपेंड करेगा आपके ऑप्शन पे। तो इसका राइट आंसर है उपयुक्त में से कोई नहीं, कोई नहीं होता विद्युत बल्ब के अंदर। अब कहां ऑक्सीजन वायु या कार्बन डाइऑक्साइड काम आएगी क्या विद्युत बल्ब के अंदर? नेक्स्ट, हैलोजन लैंप का तंतु निम्न में से किस मिश्र धातु का पड़ा होता है? हैलोजन लैंप्स जो आप ज्यादा प्रकाश के लिए उपयोग करते हो, उसका आंसर है बेटा सी, टंगस्टन एवं सोडियम का मिक्सचर। नेक्स्ट, फ्यूज का सिद्धांत, the principle of fuse is किस पे डिपेंड करता है? कल एक हमारे भाई साहब थे, सिद्धांत से याद आया, एक्चुअली कल एक इंटरव्यू ले रहे थे तो उनसे मैंने पूछा कि आप क्या सब्जेक्ट पढ़ाएंगे, तो उन्होंने कहा सर हिस्ट्री। तो मैंने उनसे बोला कि सिद्धांत, आप बौद्ध धर्म का सिद्धांत क्या है, बौद्ध सिद्धांत बस बता दीजिए। वो बोले सर ऐसा भी कुछ है क्या? हमने कहा हाँ, बौद्ध सिद्धांत प्रत्युत समुत्पाद को कहा जाता है और जैन धर्म के सिद्धांत को सैयदवाद भी कहा जाता है। मतलब ऐसा ऐसा भी है, अब क्या कहा जाए। और वो हिस्ट्री के टीचर बनना चाह रहे थे। खैर ओवरऑल इग्नोर इट। इसका आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन, विद्युत का उष्मीय प्रभाव, ठीक है ना।
मेंज विद्युत प्रदाय में फ्यूज का प्रयोग एक सुरक्षा युक्ति के रूप में किया जाता है। मेन मेन विद्युत जो सर्किट होता है, सर्किट में फ्यूज का प्रयोग आप एक सुरक्षा के रूप में करते हो। फ्यूज के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, ठीक है ना। आप मेन सर्किट में फ्यूज का प्रयोग पूरे घर की बिजली न चली जाए तो एक प्रोटेक्शन के लिए करते हो। बताइए, मेन स्विच से ये समानांतर मतलब आपके पैरेलल में जुड़ा रहता है, यह मुख्य रूप से रजत सिल्वर के मिश्र धातु से बना होता है, इसका मेल्टिंग पॉइंट निम्न होना आवश्यक है। इसमें हाँ, ये वाला पॉइंट जरूरी है, जैसे ही हाई वोल्टेज उसमें जाए वो फ्यूज क्या हो जाना चाहिए, कट हो जाना चाहिए, जिससे पूरे घर का वायर और सर्किट बच जाए। नेक्स्ट, अतिचालक, super conducting is the conductor which है जीरो, which है जीरो। ओहो, प्रॉब्लम क्या हुआ कि कभी कभी इसके से आ, जब आ, कोई पुराना आ, मुझे देखना पड़ेगा आ, कि किस क्वेश्चन पे थे, ठीक है ना, क्योंकि मेरे से अगर दब गया हल्का सा तो फिर आप समझ सकते हो, ठीक है ना। हाँ, यहां पे नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है, अतिचालक वह चालक है जिसका जिसका सी प्रतिरोध शून्य होता है, ठीक है ना। थोड़ा सा वो आ गया था, समझ रहे हो यार, हाथ में दो दो डिवाइस है, कोई भी थोड़ा सा गलत दबा तो फिर एकदम लंका ही लगा देता है, ठीक है ना। नेक्स्ट, विद्युत उपकरणों में अर्थ, आप लोग एक लगाते हो मेन, एक लगाते हो अर्थ, अर्थ का उपयोग होता है तो सर विद्युत में अर्थ का उपयोग होता है फॉर सिक्योरिटी, ठीक है ना। एक्स्ट्रा जो करंट आए उसे हम क्या कर देते हैं, ग्राउंडेड कर देते हैं। नेक्स्ट, शुष्क सेल का एनोड, देख लेना सेल के एनोड कैथोड से एक क्वेश्चन रहता है, ठीक है ना। और यही सारी चीज आप लोग नहीं पढ़ के जाते हो तो कहते हो सर साइंस के क्वेश्चंस नहीं बनते हैं। एनोड बेटा बना होता है जिंक का। प्रतिदिन नलिकाओं के साथ चोक आसंजित होता है। The choke is conjugated with Florence tube, choke कुंडली। अच्छा, इसका इंग्लिश वाले से पढ़ोगे तभी आंसर कर पाओगे, हिंदी वाले में कंफ्यूज हो सकते हो। चोक कुंडली क्या होती है, लाइन वोल्टेज को बढ़ा देती है। बिजली के खपत का बिल किसके मापन पर आधारित होता है, बताइए, वॉटेज, वोल्टेज, ओम या एम्पियर। जो आपका बिजली का बिल आता है वो किस आधार पे आता है ये बताइएगा। सर बिजली का बिल आता है आपके ए ऑप्शन वोल्ट के आधार पे, ठीक है ना, ये वॉटेज या वोल्ट कह लो, ठीक है, ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, हृदय के ऊपरी कोष्ठ तथा नीचे के कोष्ठ को क्रमशः क्या कहते हैं? जो आपके हार्ट का अपर चैम्बर और बॉटम चैम्बर है उसको आप कहते क्या हो, ठीक है ना। तो सर उसको हम लोग कहते हैं आपके आलिंद तथा निलय। नेक्स्ट, हृदय की भित्ति कितनी परतों में होती है? भैया हृदय की भित्ति आपके तीन परतों में होती है। हृदय की पूछ रहा है, ठीक है ना, चैम्बर नहीं पूछा है कि चार चैम्बर होते हैं, तीन परतों में होती है। निम्न में से कौन लिम्फ में नहीं पाया जाता है? तो सर लिम्फ में नहीं पाया जाता है आरबीसी।
सार्वत्रिक रक्त अदाता यूनिवर्सल डोनर कौन है? सर यूनिवर्सल डोनर है आपका यूनिवर्सल ब्लड पेयर, देने वाला पूछ रहा है ना। अच्छा यहां पे और यहां में हम लोग सिर्फ पेयर से आंसर करेंगे, तो पेयर तो ये है और ए बी सर एक्सेप्टर है, ठीक है ना, ये तो एक्सेप्ट करता है, ठीक है ना, ये तो एक्सेप्ट करता है। यूनिवर्सल डोनर तो ओ वर्ग है ना, एक्सेप्टर ए बी है ना। नेक्स्ट, एक घन मिलीमीटर में श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या कितनी होती है? डब्ल्यूबीसी, जिसे हम लोग ल्यूकोसाइट भी कहते हैं, कितनी होती है? तो सर वो होती है आपके 6000 से 10000। कणिका कोशिका की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? Which disease is caused by deficiency of corpuscle cell? तो कणिका कोशिकाओं की संख्या से आपके ग्रेन्युलोसाइटोपिनिया नामक रोग होता है। एक क्यूबिक मिलीमीटर रक्त में लगभग कितने एरिथ्रोसाइट्स पाए जाते हैं? एरिथ्रोसाइट्स मतलब समझ रहे हो आपके आरबीसी की संख्या। आरबीसी का काउंट मापने के लिए हम लोग किस डिवाइस का प्रयोग करते हैं? तो सर हम लोग करते हैं हीमोसाइटोमीटर का प्रयोग, जबकि ब्लड प्रेशर मापने के लिए हम लोग स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग करते हैं। और इस क्वेश्चन का आंसर है लगभग पचास हजार, ठीक है ना, लगभग पचास हजार इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, पचास हजार। नेक्स्ट, लाल रक्त कोशिकाओं की औसत आयु क्या होती है? दोस्तों लाल रक्त कोशिकाओं के केंद्रक नहीं पाया जाता है, 20 से 120 दिन इनकी औसत आयु होती है। ऊंट और लामा एक्सेप्शन है जिनके ब्लड के केंद्र में केंद्रक पाया जाता है। रक्त में जल की मात्रा लगभग कितनी होती है? तो भैया रक्त में जल की मात्रा होती है लगभग 91%। रक्त कोशिकाएं कितनी प्रकार की होती हैं? जाहिर सी बात है तीन, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। अगला पॉइंट, निम्न में से कौन सी कोशिकाएं रक्त की कोशिकाएं नहीं हैं? निम्न में से कौन सी कोशिकाएं सर रक्त की कोशिकाएं नहीं है? लीवर सेल्स, ठीक है ना, लीवर सेल्स रक्त की कोशिकाएं नहीं है, ये बात आप याद रखेंगे, ठीक है, तो लीवर सेल्स। नेक्स्ट, लाल रक्त कोशिकाओं का विघटन मुख्यतः शरीर के किन अंगों में होता है? तो सर लाल रक्त कोशिकाओं का विघटन शरीर के डी ऑप्शन लीवर और स्प्लीन। यही वजह है सर इनको हम लोग आरबीसी का कब्र भी कहते हैं, ग्रेव ऑफ आरबीसी भी हम यकृत और प्लीहा को ही कहते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट, हीमोग्लोबिन क्या है? सर हीमोग्लोबिन में ग्लोबिन प्रोटीन का नाम है, हीम मतलब होता है रंजक, ग्लोबिन है लाल रंग का एक कलर, इसलिए सर हम इसे हीमोग्लोबिन कहते हैं। तो लाल रंग का जो प्रोटीन है उसे हीमोग्लोबिन कहते हैं और ये एक कॉम्प्लेक्स प्रोटीन है। नेक्स्ट, रक्त में सामान्यतः हीमोग्लोबिन की कितनी मात्रा होती है? तो सर रक्त में सामान्यतः हीमोग्लोबिन की मात्रा होती है 15 ग्राम पर 100 एमएल। नेक्स्ट, रक्त के वर्गीकरण का पद्धति किसने दिया? सर ब्लड क्लासिफिकेशन दिया था आपके कार्ल लैंडस्टीनर ने। नेक्स्ट, जीवन में मानव रक्त हल्का क्षारीय होता है तथा इसका पीएच वैल्यू कितना होता है? सर पीएच वैल्यू होता है 7.35 से 7.45 के बीच में। नेक्स्ट, हृदय का ऊपर का कोष्ठ और नीचे का कोष्ठ क्रमशः क्या कहलाता है? सर ऊपर के कोष्ठ और नीचे के कोष्ठ को हम आपके आलिंद तथा निलय कहते हैं। थ्रोम्बोकाइनेज एंजाइम को किस और नाम से जाना जाता है बताइएगा भाई। एक बार शेयर और लाइक कर लो, कसम से बता रहा हूं यार दोस्त, बड़ा एफर्ट पुट करना पड़ता है यहां खड़ा होकर के, शायद बीच में सांस को भी रोक करके बोलना पड़ता है, कई बार ऐसी स्थिति आती है। लेकिन फिर भी कल आपके लिए पिछले आठ महीने का करंट अफेयर लेके आऊंगा, चाहे वो death, sports, famous personalities, appointment, army exercise, वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी योजनाएं, सबके क्वेश्चन पिछले आठ महीने के, ताकि आपका जो अपकमिंग एग्जाम है वो बेहतर हो सके, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है सी, थ्रोम्बोसाइट्स, ठीक है ना, प्लास्टिन। फुफ्फुस वाल्व कहां पर स्थित होता है? Where is the pleural valve located? Sir फुफ्फुस वाल्व स्थित होता है दाएं निलय और फुफ्फुस धमनी के बीच में। नेक्स्ट, पेरिकार्डियम व हृदय के बीच कौन सा तर भरा रहता है? सर पेरिकार्डियम फ्यूल भरा रहता है, ठीक है ना, पेरी, जिससे हृदय को आघातों से, चोटों से बचाया जा सके। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा रोग वायरस से नहीं होता है? सर वायरस से नहीं होता है आपका टाइफाइड, बैक्टीरिया से होता है, ठीक है ना, साल्मोनेला टाइफी इसके बैक्टीरिया का नाम है। बीस किग्रा वजन को जमीन से एक मीटर के ऊपर उठाई उठाने में किया गया कार्य, सर किया गया कार्य क्या होगा? दो सौ जूल होगा। फार्मूला पे आप करेंगे, ठीक है ना, तो ये हो जाएगा। नेक्स्ट, जंग लगने पर लोहे का भार, सर ये संक्षारण का उदाहरण है। जंग लगने पर लोहे का भूरा हो जाना, चांदी का काला हो जाना, तांबे का हरा हो जाना, ये सब संक्षारण के उदाहरण, कॉर्जन के एग्जाम्पल हैं। और इसका आंसर है उसका भार बढ़ जाएगा। नेक्स्ट, दाढ़ी बनाने के लिए कौन सा दर्पण काम में लाया जाता है? लेंस और लाइट और मिरर के क्वेश्चंस जरूर एक पेपर में रहते हैं। इसका आंसर हो जाएगा कॉनकेव, ठीक है ना, कॉनकेव। मां का दूध शिशु के लिए लाभदायक होता है क्योंकि क्योंकि सर इसमें सबसे ज्यादा एंटीबॉडीज होते हैं, ठीक है ना, क्या होते हैं? एंटीबॉडीज। नेक्स्ट, प्रकृति में पाया जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ है। chsl के लिए यहां पे साइंस की जंग चल रही है, शामिल होइए और अपने आप को इवेल्युएट करिए कि भैया अभी आप किस स्थिति पे हैं। थोड़े कम हैं तो अभी भी कुछ दिन बाकी है, मेहनत बढ़ा दीजिए। जो लोग आज अपनी रात पढ़ने में काला करते हैं दोस्त, कल ही उनका, तभी जाकर के उनका क्या होता है, अगला दिन उजाला भरा होता है, ठीक है ना। आज रात काली हो रही है पढ़ने में तो होने दो दोस्त, लेकिन देखना एक दिन आपके दिन का उजाला इतना उजाला करेगा कि उसमें और लोग भी प्रकाश महसूस करेंगे कि वाह यार मजा आ गया है, ठीक है ना। इसका आंसर क्या होगा? डायमंड, हीरा। देखो हीरा प्रकाश की बात भी आ गई।
अगला, नीचे दिए गए चार माध्यमों में से उस माध्यम को पहचानिए जिसमें होकर ध्वनि तीव्रतम गति से यात्रा करती है। भैया अगर ध्वनि की बात करोगे तो वो आपके लकड़ी, ठीक है ना, ब्रिक, वाटर, विंड, ठीक है। नेक्स्ट, विकिरण का सबसे अच्छा अवशोषक कौन है? विकिरण का सबसे अच्छा एब्जॉर्बर कौन है? तो सर जाहिर सी बात है ब्लैक ऑब्जेक्ट या ब्लैक बॉडीज। नेक्स्ट, शुष्क बैटरी सेल में कौन सी ऊर्जा होती है? बताइएगा, शुष्क बैटरी सेल में कौन सी ऊर्जा होती है? सर शुष्क बैटरी सेल में ए, केमिकल एनर्जी। अगला क्वेश्चन, धूप से कौन सा विटामिन मिलता है? फिलहाल तो सर काला होने वाला विटामिन मिल रहा है, लेकिन सर धूप से विटामिन मिलता है विटामिन डी, ठीक है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? ये सब क्वेश्चन प्रैक्टिस करके जाओ भाई। तो रासायनिक परिवर्तन कौन सा है सर? बी, दूध से दही बनना, क्योंकि फिर आप दही से दूध नहीं बना पाओगे, ठीक है ना। नेक्स्ट, पेसमेकर संबंधित है। दोस्तों ये उन लोगों को दिया जाता है जिन्हें हृदय संबंधित दिक्कत होता है, पेसमेकर, ठीक है। नेक्स्ट, बादल के गर्जन से पहले बिजली की चमक दिखाई पड़ती है, इसका कारण क्या है? तो भैया इसका कारण यह है कि the velocity of light is high, प्रकाश की वेग ज्यादा होता है। नेक्स्ट, मधुमेह रोग किससे संबंधित है? सर यदि इंसुलिन को हम लोग यूज न कर पाए या एक्स्ट्रा वो होने लगे या कम हो जाए, दैट इज कॉल्ड मधुमेह, ठीक है। नेक्स्ट, पीतल, एक आपके इस तरीके के कॉम्बिनेशन वाला क्वेश्चन पेपर में जरूर रहना है। वो पांच ही छह हैं, चाहे वो सोल्डर का पूछ दे, चाहे पीतल का पूछ दे, चाहे आपके रोल्ड गोल्ड का पूछ दे या ब्रोंज का पूछ दे, ये पांच छह हैं, एक आ जाता है। ये मिक्सचर है दोस्त कॉपर और जिंक का। खाने के सोडे का रासायनिक नाम क्या है? इसी तरीके से ये भी पांच छह हैं, खाने का सोडा, धोवन सोडा, कास्टिक सोडा, नौसादर, पोटास एलम, प्लास्टर ऑफ पेरिस, ये पांच सात हैं जिनमें से एक आ जाता है। और हम लोगों को टॉपिक वाइज स्मार्ट स्टडी करते हुए इसे पढ़ना है और इसका आंसर है सोडियम बाइकार्बोनेट। रात में पेड़ के नीचे नहीं सोना चाहिए क्योंकि घर में पंखा लगा है तुम्हारे, एसी लगा है तुम्हारे, तुम क्यों पेड़ के नीचे जा रहे हो? क्योंकि पेड़वा तुम्हारे लिए कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेगा, ठीक है ना। अब तुम्हारे बगल में कोई कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा हो, तुम वहां सो गए यार, क्या बात करते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, एड्स बीमारी फैलती है सर, मतलब कारण तो कई हैं, लेकिन फिलहाल चलिए आप कह रहे हैं तो वायरस से बता दे रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसके जलने से कार्बन डाइऑक्साइड, किसके ज-, देखो एक कंपनी वाला फोन किया, कहेगा हेलो आशुतोष क्रेडिट कार्ड चाहिए, लो। हेलो नमस्कार, नहीं चाहिए फिलहाल नहीं चाहिए। अगर आपको साइंस पढ़ना हो ssc adda पे तो मैम आप खुद आ जाइए, साइंस पढ़िए और chsl का एग्जाम निकालिए, प्राइवेट नौकरी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। क्लियर हुआ मैम?
बहुत बढ़िया मैम, आपके लिए वरदान बैच भी है 2.0, पांच सौ इक्यावन रुपए मिलेगा। आप मुझे क्रेडिट कार्ड मत बेचिए, मैं आपको Y one eighty two code offer करता हूं, उससे मेरा बैच परचेस कर लीजिए। Thank you so much ma'am. ये देखो फोन काट दिया, फोन काट दिया इन्होंने। मतलब भाई क्या है, क्यों ये टेली मार्केटिंग इस तरीके का? ठीक है, हो गया, सबका अपना काम है और सभी के काम का सम्मान करना चाहिए। Thank you so much. चलिए, निम्नलिखित में से किसके जलने से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है? तो भैया कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है हीरा के जलने से, ठीक है ना, हीरा के जलने से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। नेक्स्ट, अगला क्या है भैया, देखा जाए, अरे बड़ा लंबा चौड़ा है यार, पढ़ने में ही थकान हो जाएगी, ठीक है ना। कि पानी की स्थायी कठोरता के लिए निम्न में से कौन उत्तरदायी है? ना हम उत्तरदायी हैं, ना हमारे दोस्त उत्तरदायी हैं। जो उत्तरदायी है उसका नाम है कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? अच्छा मैम से बात करते ही एनर्जी आ गई ना, थोड़ा सा यार बोरिंग हो रहा था तो हम लोग तुरंत उसको एनर्जेटिक कर लिए। जीवन में आपको अपने लिए सेंस ऑफ क्या कह सकते हैं, खुशी, हैप्पीनेस ढूंढनी पड़ेगी। कोई आके आपको खुशी देगा नहीं कि ये लो तुम प्रसन्न रहो, ये उसका नया फार्मूला या मंत्र है। खुश रहना सीखना पड़ेगा। निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? वैसे सर सही तो कुछ भी नहीं है कि ये क्वेश्चन ही मत पूछो, लेकिन सर फिर भी आपकी खुशी के लिए बता दे रहे हैं, हंसाने वाली gas nitrous oxide, nitric oxide है। सर नाइट्रिक नहीं होता, वो नाइट्रस होता है वो, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा हास्य गैस के रूप में प्रयुक्त होता है? कहां है नाइट्रस, कहां है नाइट्रस? ओ नंबर एक पे है नाइट्रस ऑक्साइड, पकड़ में आ गए हैं भाई साहब। नेक्स्ट, ट्यूबलाइट में भरी होती है, क्या भरी होती है ट्यूबलाइट में? सर ट्यूबलाइट में गैस भरी होती है और इसका आंसर है argon gas at low pressure, ठीक है। नेक्स्ट, हैलोजन में सबसे अधिक अभिक्रियाशील कौन है? कौन है हैलोजन में सबसे अधिक अभिक्रियाशील, ठीक है ना? तो इसका आंसर क्या है भाई? ए, फ्लोरीन। अच्छा एक बात बता दे रहा हूं, तुम ही लोगों के लिए स्टूडियो आकर के इस कोरोना काल में भी क्लास ले रहा हूं ईमानदारी से कि तुम लोग का chsl का एग्जाम अच्छा होना चाहिए। और यह बता दे रहा हूं कि कल सुबह 11 एएम पर बेटा करंट अफेयर आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है ना, करंट अफेयर पढ़ाऊंगा, पिछले आठ माह का पढ़ाऊंगा। अब आप कोई भी एग्जाम दो, पिछला आठ माह जरूरी होता है, तो एक रिवीजन एक डेढ़ घंटे में पूरा आठ माह पढ़ाऊंगा। वादा करना कि कल तुम लोग सुबह ग्यारह बजे करेक्ट लाइव आ जाओगे, ठीक है ना। आठ माह का करंट अफेयर धुआंधार पढ़ा जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट, गहरे समुद्र के गोताखोर निम्न में से किस एक गैस के मिश्रण का उपयोग करते हैं? तो गोता, अरे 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 बवाल कर दिया, देखो बवाल कर दिया ना, जैसे ही कोई गलत बटन दबती है पूरा लंका लगा देता है ये। चलो कोई बात नहीं, हम लोग जल्दी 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 पीछे चले जाएंगे, ठीक है। कितने नंबर क्वेश्चन पे थे यार, जरा तुम लोग कमेंट करके बताओ, तो कमेंट करके बताओ कि सर उस नंबर तक पहुंचना है। हमको लगता है 150 तक हो गए थे ना, आ, देखना पड़ेगा।
हाँ यहीं पे थे, एक सौ छियासी गोताखोर पे थे हम लोग, ठीक है ना। गहरे समुद्र के गोताखोर निम्नलिखित में से किस एक गैस के मिश्रण का प्रयोग करते हैं? सर वो मिश्रण करते हैं हीलियम और ऑक्सीजन में। नेक्स्ट, नाइट्रोजन मुक्ति से, नाइट्रोजन रिलीज इज, इंग्लिश वाले से आंसर करना अगर हिंदी वाले से ना समझ में आए तो। Nitrogen release is, nitrogen release is स्थल मंडलीय एवं वायुमंडलीय नाइट्रोजन की मात्रा अप्रभावित। क्वेश्चन लंबा है, इसको आराम से देख लेना। नेक्स्ट, डॉक्टरों द्वारा एनेस्थेसिया के रूप में प्रयोग होने वाली हास्य गैस है, मतलब हंसा हंसा के ससुरे बेहोश कर देते हैं। तो सर इसका आंसर क्या हो जाएगा? C option nitrous oxide, C option nitrous oxide. Next, जल में आसानी से घुलनशील है। सर जल में जो आसानी से घुलनशील है उसके लिए हमारे जो कुछ बॉयज दोस्त हैं या फिर कुछ गर्ल्स कैंडिडेट भी ऐसे ऐसे देखेंगे, ऐसे नहीं, नहीं इतना इतना बहुत है, पर्याप्त है, समझ गए होगे तुम लोग ना कि जल में आसानी से घुलनशील क्या है। लेकिन उस घुलन को अच्छा उस समय एकदम हम मैच करा लेते हैं लोग, नहीं ठीक है, हाँ, इतना बस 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 पानी ज्यादा नहीं, पानी ज्यादा नहीं। <laughs> तो जल में आसानी से घुलनशील है अमोनिया, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस गैस का प्रतिशत मात्रा वायुमंडल में सबसे कम है? बताओ। तो वायुमंडल में सबसे कम है कार्बन डाइऑक्साइड, लेकिन सबसे ज्यादा बवाल मचाया रहता है वायुमंडल में, सब लोग कार्बन के ही पीछे पड़े रहते हैं। नेक्स्ट, वायुमंडलीय वायु में नाइट्रोजन लगभग कितने प्रतिशत होती है? तो वायुमंडलीय नाइट्रोजन में वायु सर सबसे नाइट्रोजन, नाइट्रोजन तो सबसे ज्यादा है ना, अठहत्तर से उन्यासी percent, seventy eight to seventy nine. Next, graphite में परतों को एक दूसरे से मिलाकर रखा जाता है। In graphite the layer are mixed together by van der Waals force, ठीक है ना, वांडर वॉल। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखना। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी धातु मुक्त अवस्था में भी पाई जाती है? बताइएगा मुक्त अवस्था में। तो बेटा वो पाई जाती है आपकी कॉपर, नॉर्मली पाई जाती है। ट्यूबलाइट में मुख्यतः कौन सी गैस भरी होती है? तो ट्यूबलाइट में बेटा मुख्य रूप से भरी होती है, अरे यार मत पीछे जाओ, ठीक है ना, अब मैं उंगली से ही इसका प्रयोग कर लूंगा, हटाओ, ठीक है ना। कहां है क्वेश्चन? ट्यूबलाइट, तो भैया बी ऑप्शन, पारे की वाष्प एवं आर्गन, ठीक है। K M N O four potassium manganate, ठीक है ना, पोटेशियम परमैंगनेट का उपयोग किया जा सकता है। सर उपयोग किया जा सकता है रोगाणु ना, वो लाल दवा नहीं होती, चोट लगने पे लाल कलर की दवा नहीं लगा दी जाती थी, वो यही तो है भैया पोटेशियम परमैंगनेट, ठीक है ना। नेक्स्ट, किसके साथ कास्टिक सोडा को उबालकर साबुन तैयार किया जाता है? तो सर साबुन तैयार किया जाता है आपके किसके साथ उबाल करके? फैट के साथ, ठीक है ना, ग्लिसरीन नहीं, फैट के साथ। नेक्स्ट, सीमेंट सामान्यतः किसका मिश्रण होता है? तो भैया सीमेंट जो है सामान्यतः मिश्रण होता है कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट का, ठीक है, याद रखना, प्रैक्टिस किए रहो। सीसा पेंसिलों में सीसा का प्रतिशत क्या होता है? The percentage of lead in lead pencil. Lead pencil में आपके कितना परसेंट होता है भाई? जो लेड का, तो लेड पेंसिल में होता है जीरो परसेंट, वो नहीं कि सीसा का बन जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट, पीड़कनाशी के रूप में डीडीटी के प्रयोग की हानि है, the disadvantage of use as a pesticide, ये गलत है। इंग्लिश वाले से इसका आंसर करो क्योंकि हिंदी वाले से सेंस नहीं बन पाया, ठीक है ना। The disadvantage of using DDT as a pesticide, तो होगा क्या सर, प्रकृति में सरलता से निम्नीकरण नहीं होता, डज not, मतलब वो घुल मिल नहीं पाता। नेक्स्ट, कांच के निर्माण के लिए प्रयुक्त कच्ची सामग्री क्या है? The raw material use for the manufacture of glass are, ठीक है। अब एक बार आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई 200 क्वेश्चन, सौवें क्वेश्चन पे बोला था, अब 200वें क्वेश्चन पे मुझे आपसे कहना है दोस्त, एक एक मूवी भी आई थी मुझे कुछ कहना है, वो आफ्ताब शिवदासानी और करीना कपूर की आई थी बहुत पहले। तो मुझे ये कहना है कि भाई इस वरदान बैच के साथ एक बार जुड़ जाओ, विश्वास करना इस बैच में history, polity, geography, physics, chemistry, bio, ये छह के छह सब्जेक्ट इस कोड के जरिए इस बैच को आप लेकर के पढ़ सकते हो। और याद रखना, आपका वो कोई भी एग्जाम जिसमें gs पूछ रहा हो, वरदान बैच आपके लिए वरदान साबित होगा, ये मैं आपसे वचन देता हूं, ये मैं आपसे वादा करता हूं कि मेरे अंदर का एक एक नॉलेज जो भी होगा थियरी और कॉन्सेप्ट के माध्यम से मैं आपको पढ़ा दूंगा। चाहे आप सीबीटी टू, ग्रुप डी या फिर आपकी जीडी की वैकेंसी कल से रिलीज हुई है, या chsl, सीजीएल या यूपी ट्रिपल एससी, वादा है दोस्त इस छह सब्जेक्ट को आप इस कोड के जरिए कहां से ले सकते हो, Adda247.com पे जाकर के परचेस कर सकते हैं। नहीं तो दोस्त आप अड्डा ऐप के थ्रू भी इसे परचेस कर सकते हैं। अभी क्वेश्चंस बाकी हैं, अभी मैराथन खत्म नहीं हुआ है, ये तो एक इंफॉर्मेशन है। देखिएगा सुषमा जी, इस बैच का जो रेट होगा वो करीब करीब पांच सौ पचास रुपए होगा बेटा मेरे इस कोड का उपयोग करने के बाद। और याद रखना इस 550 रुपए में आपको छह सब्जेक्ट पढ़ने को मिलेंगे। मतलब अगर आप एवरेज देखो तो एक सब्जेक्ट पे आपको कितना पड़ रहा है, सत्तर अस्सी रुपया। I think it is not a big task और बिग डील। सत्तर अस्सी रुपया से ज्यादा तो हम लोग का मैकडी में बर्गर पड़ जाता है यार, समझ रहे हो ना। या मैकडी छोड़ो ना, आप नॉर्मल ठेले वाले के पास चले जाओ, सौ रुपए से ज्यादा में वो आपको आइसक्रीम खिला देगा, ठीक है ना। तो I want to request you कि भाई आपको क्या करना है, इस कोड का प्रयोग करना है और इस बैच के साथ जुड़ जाना है। एक बार मेरे ऊपर यकीन दिखाना है और उस यकीन को विश्वास के रूप में बदल देना मेरी जिम्मेदारी होगी, आशुतोष की जिम्मेदारी होगी, और मैं ये करूंगा क्योंकि पैसों से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रिश्ते और भावनाएं होती हैं। जो आप मेरे ऊपर ट्रस्ट करके इस बैच को लोगे तो एक मेरी बेसिक जरूरत है कि वो इसको आगे बढ़ाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन पे।
क्विक सिल्वर का रासायनिक नाम क्या है? ठीक है, quick silver, sir quick silver हम लोग किसे कहते हैं? मरकरी कहते हैं। अब इस तरीके के कई क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट, किस लौह अयस्क में बहत्तर प्रतिशत लोहा होता है? सर वही बात कि आयरन खा के लोहा बढ़ाएं कि सरिया खा के लोहा बढ़ाएं, अब डिपेंड आप पे, सरिया खाना है कि लोहा खाना है। आह, सरिया या लोहा खाना है तो दोस्त किसमें होता है? तो वो आपके क्वेश्चन पे पहले पहुंच जाऊं, एक दो बार आज टेक्निकल एरर आई जरूर है, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या है? मैग्नेटाइट। वैसे लोहे के अयस्क, मैग्नेटाइट, सीडेराइट, आयरन पायराइट, ये सब लोहे के अयस्क हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे स्ट्रेटेजिक धातु कहते हैं? बेटा स्ट्रेटेजिक धातु ये काफी हल्का होता है, टाइटेनियम को कहते हैं। इसीलिए जो इसरो हो या आपके डीआरडीओ हो या जो भारत के रक्षा अनुसंधान है, इस हल्के मटेरियल का उपयोग करते हैं आपके किसमें, एरोप्लेन, एयरक्राफ्ट, ये सब बनाने में। तो इसका आंसर क्या है? टाइटेनियम। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा पदार्थ शुद्ध कार्बन से बना है? तो भाई याद रखना, शुद्ध कार्बन से कौन सा बना है? C option, graphite. आपके पास लूसेंट की बुक होगी, अरिहंत की होगी, अड्डा की होगी, किसी भी पब्लिकेशन की होगी। एक रिक्वेस्ट है आपसे कि आप एक बार कार्बन पूरा डिटेल में पढ़िए, क्योंकि ऐसा कोई केमिस्ट्री का पेपर नहीं जो एक क्वेश्चन कार्बन से ना आता हो। नेक्स्ट, यूरिया में नाइट्रोजन होता है, यह क्वेश्चन एवरग्रीन क्वेश्चन है, बेहया क्वेश्चन है जो आता ही आता रहता है, छियालीस प्रतिशत, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला देखो, जब किसी जल की कठोरता उबालने से दूर हो जाए तो कठोरता की जो नेचर है क्या कहते हैं? मतलब परमानेंट हार्डनेस था, टेम्पोरली हार्डनेस था, तो सर हम उसे कहेंगे सिर्फ उबाल दिया और दूर हो गया तो टेम्पोरली। अगर हम कोई और मेथड प्रयोग करते तो जाहिर सी बात थी कि उसमें परमानेंट रहा होता। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करती है? तो दोस्तों हाइड्रोजन गैस उत्पन्न होता है आपके डी ऑप्शन, इन सभी प्रक्रियाओं से, ठीक है ना। कोई भी आप यूज करो, वाटर डिकम्पोजिशन या steam passing through the red hot iron, आपके हाइड्रोजन उसमें से इमिट होगी ही होगी। मैग्नेटाइट का रासायनिक सूत्र है, ये वही मैग्नेटाइट है जो आयरन का क्या है, अयस्क है, ठीक है ना। मैंने पहले ही कहा था सीडेराइट, मैग्नेटाइट, आयरन पायराइट, ये सब आयरन पायराइट को हम लोग लाई गोल्ड भी या झूठों का सोना भी कहते हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बेटा? इसका सही आंसर हो जाएगा B, F E three O four. सूर्य में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में होता है? सूर्य में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में होता है? तो बी, हाइड्रोजन। यार मुझे अभी क्वेश्चंस और भी है, लेकिन आपको दो इंफॉर्मेशन देनी है जो कल अड्डा के चैनल पे चलने वाला है।
एक तो अपने करंट अफेयर से रिलेटेड और कल दो हमारे बहुत ही शानदार फैकल्टी संडे को मैराथन क्लास ले रहे हैं, तो कहीं वो मैराथन आपसे मिस ना हो जाए, जबकि वो मैराथन मतलब सभी के लिए इक्वली जरूरी है। बहुत सारे हमारे यूपी के स्टूडेंट होंगे जिन्होंने यूपीएसआई का फॉर्म भरा होगा, तो एक छोटा सा इंफॉर्मेशन है, मैं सर और मैम को बुला करके वो आपको इन्फॉर्म कर दूं, फिर क्लास को कंटिन्यू करते हैं, जस्ट वन और टू मिनट, ठीक है। सर मैम जरा सुनिएगा, आइए पवन सर। तो ये रिया मैम और पवन सर, कल ये लोग आपके लिए यूपीएसआई, जितने लोग यूपी या जो लोग एसआई या पुलिस विभाग कांस्टेबल जीडी की जो वैकेंसी आ गई है उसके लिए भी दोस्त कल मैम आपका क्लास लेंगी सुबह में। मैम टाइमिंग बताइए।
सर सुबह आठ बजे से बारह बजे तक।
ओके, और सर आपकी टाइमिंग क्या है?
मेरी बारह से छह।
तो देखो आठ बजे से बारह बजे तक किस चैनल पे, चैनल नाम बताइए सर।
UP Adda247 channel पे मेरे भाई।
यस, तो मैं आप सर की तरफ से कुछ बोलना चाहूंगा। UP Adda247, जैसे आप अभी ssc adda चैनल पे हो ना, अड्डा का ही एक और परिवार है जिसे हम UP Adda247 कहते हैं। सर उस पे कल चार घंटे हिंदी, खास करके अलंकार, जो कि जीवन में एकदम मतलब लंका लगाए, मुझको तो नहीं याद हुआ, कल मैं भी कोशिश करूंगा अपने क्लास के बाद सर की क्लास देखने की कि अलंकार हैंडल हो जाए। और मैम कल पॉलिटी से रिलेटेड, स्टैटिक डेटा से related, IPC Indian penal code से रिलेटेड आपको एक एक डेटा मैराथन क्लास में देंगी। तो मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जो लोग भी यूपी की वैकेंसीज की तैयारी कर रहे हो बेटा, UP Adda247 चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कल इन दोनों महारथियों की क्लास में जुटो, ठीक है ना? क्योंकि यार ये लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं हमसे आपसे कहीं ज्यादा। आज दोनों लोग बैठ के क्लास मैं देख रहा हूं, बेचारे मैं तो स्टूडियो दस बजे आया हूं, ये लोग सात बजे से आके पीपीटी बनाने में लगे हैं कि सर कल बेस्ट से बेस्ट परफॉर्मेंस देना है। तो हम भी इनको बेस्ट ऑफ लक कहेंगे और आपको बेस्ट ऑफ लक। तो कल आठ से बारह मैम पढ़ाएंगी, बारह से छह सर पढ़ाएंगे UP Adda247 पे, और सुबह ग्यारह बजे मैं तो ssc adda पे रहूंगा ही रहूंगा, ठीक है। Thank you so much sir, thank you so much.
बिल्कुल, और एक ही क्लास मेरे भाई सारी आईपीसी खत्म होगी और सारे अलंकार खत्म होंगे, दूसरी क्लास नहीं लेंगे सर।
Okay thank you sir.
अच्छा एक बात बता दें, अगर कल तुम लोग सर को 500 प्लस लड़के वहां पहुंच जाते हो तो सर ने हमसे बोला कि सर हम आपको पार्टी देंगे, तो भैया मेरे पार्टी का जुगाड़ कर दो तुम लोग, UP Adda247 पे कल पहुंचो और सर और मैम से कल एक छोटी सी पार्टी मैं ले सकूं तुम लोग की तरफ से। एक बार चैनल पे पहुंचो, सब्सक्राइब करो, एक छोटी सी पार्टी मिल जाए यार, ठीक है ना। Thank you so much sir, thank you so much.
Sir एक Second, तो अरे आराम से।
हाँ,
तो कल का जो हमारा टॉपिक होगा वो आईपीसी 1860 होगा। और इसके अलावा क्या है, जैसे अ, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से रिलेटेड जितने भी केस आते हैं तो कल हम उन केसों पे च- अ, मतलब केसों पे चर्चा करेंगे। तो आप लोग मुझे मिलोगे सुबह आठ बजे से लेके बारह बजे तक। Okay, thank you sir.
thank you so much ma'am, thank you. तो भाई ये हमारे दो नए महारथी जो UP Adda247 पे आपसे मिलेंगे, तो रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग थोड़ा मैम से पढ़ें, सर से पढ़ें और नॉलेज को एनहेंस करें। चलिए अपने प्रोजेक्ट में लगते हैं। अगला प्रोजेक्ट सिरका या विनेगर। अच्छा, इसमें से बहुत हम लोग के गांव में जब नानी दादी थी तो मतलब अभी भी हैं, ऐसा नहीं है, तो सिरका उरका बनता था, कभी जामुन का, कभी आम का, कटहल का। मुझे तो आम और जामुन के सिरके बहुत पसंद है। खैर, इसका आंसर क्या होगा दोस्त? सी, एसिटिक एसिड, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोडियम को जल में डालने पर कौन सी गैस निकलती है? तो सोडियम को जल पे डालने पे कौन सी गैस निकलती है? हाइड्रोजन गैस निकलती है, ठीक है ना। कौन सी गैस निकलती है? तो हाइड्रोजन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब क्लास खत्म होने वाली है दोस्त, परेशान मत हो, ठीक है ना, कल करंट अफेयर होगा, ठीक है ना। मिल्क ऑफ मैग्नेशिया क्या है? मिल्क ऑफ मैग्नेशिया दोस्तों हम लोगों का है MgOH का होल ट्वाइस, MgOH का होल ट्वाइस। नेक्स्ट, समुद्र के जल में क्या पाया जाता है? सर समुद्र के जल में हम लोगों को क्या पाया जाता है? तो आयोडीन। यार एक बार हम भी गए थे चेन्नई, वो कौन सा बीच था? ECR beach, east coast road beach. उस पे बैठ तो गए, समुद्र के किनारे पानी आया तो नहीं होता नदी में आदत आदत होती कि हम लोग पानी मुंह में लेकर के थोड़ा कुल्ला उल्ला कर लेते हैं, मुंह धुल लेते हैं। वो आया, जैसे ही मैंने मुंह के अंदर पानी लिया, याद अपनी औकात आ गई कि भैया तुम गांव के मोहल्ले के नदी में नहीं, तुम समुद्र देव के पास बैठे हो। अरे यार फिर तो मतलब क्या था वो मुंह में पानी लेने के बाद वो। नेक्स्ट, पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी का उपयोग होता है। दोस्त प्लास्टिक दो प्रकार के होते हैं, thermoplastic, thermosetting plastic. Thermosetting plastic में बस बैकेलाइट और मेलामाइन याद रखना, बाकी पीवीसी हुआ, नायलॉन हुआ, प्लास्टिक हुआ, सब थर्मोप्लास्टिक के उदाहरण हैं। बस थर्मोसेटिंग के दो ही हैं, बैकेलाइट और मेलामाइन। इसका राइट आंसर क्या होगा बेटा? डी, उपरोक्त सभी, ठीक है ना। राइट आंसर क्या है? उपरोक्त सभी। तो चलो अब अगले पॉइंट पे जाते हैं, नेक्स्ट पे जाते हैं। जल में सबसे कम घुलनशील है, जल में सबसे कम घुलनशील इनमें से कौन सा होगा? जाहिर सी बात है सर आपके नाइट्रोजन। ये क्या ammonia, carbon dioxide, HCl, nitrogen की अपेक्षा जल्दी घुल जाएंगे। नेक्स्ट, सिलिकेट, जिसको सेमा या सिलिका ऑफ मैग्नेशिया के नाम से भी जाना जाता है। देखो अब ये एक नई बात पता चली होगी, कई लोगों को हो सकता है सिलिका ऑफ मैग्नेशिया, लेकिन सेमा बहुत कम लोगों को पता हो, प्रचुर मात्रा में है। तो बेटा याद रखना ए ऑप्शन इन क्रस्ट, ठीक है ना, इन क्रस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी में अधिकतम पाया जाने वाला पदार्थ है, तो भैया क्या है? कैल्शियम ऑक्सलेट, ठीक है, कैल्शियम ऑक्सलेट। नेक्स्ट, हैलोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरणकर्ता कौन सा है? तो हैलोजन में सर्वाधिक प्रभावशाली ऑक्सीकरणकर्ता कौन सा है? फ्लोरीन, ठीक है ना, फ्लोरीन, ये हैलोजन के वर्ग में आता है। माचिस उद्योग में प्रयोग किया जाने वाला रसायन कौन सा है? भाई माचिस उद्योग में हम लोग जब भी प्रयोग करेंगे तो क्या प्रयोग करेंगे? Potassium phosphate. और माचिस के तीली के ऊपर क्या लगा रहता है? Red phosphorus.
अगला, वॉशिंग सोडा का सही सूत्र क्या है? बहुत सही क्वेश्चन, बताओ तो ई तक ऑप्शन है। वॉशिंग सोडा, भाई वॉशिंग सोडा का सही फार्मूला है आपके N A two C O three into two H two. Next, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व तनु हाई अम्ल से हाइड्रोजन को विस्थापित करता है? मतलब डाइल्यूट, तनु से मतलब डाइल्यूट से है, तो इसका सही आंसर है सर सी ऑप्शन सोना, ठीक है ना, सी ऑप्शन सोना इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट, अम्ल वर्षा मुख्यतः किस गैस के कारण होती है? जो एसिड रेन होता है दोस्त, किसके कारण होता है? तो एसिड रेन होता है बेटा सी ऑप्शन सल्फर डाइऑक्साइड कारण। आज लगभग इतने ही क्वेश्चंस मेरे पास मौजूद थे जिनका मैंने आपसे क्या किया, प्रैक्टिस किया। इतने क्वेश्चंस का हम आप प्रैक्टिस किए। दोस्तों मुझे आपसे कुछ रिक्वेस्ट करना है और दो मिनट मुझे दीजिए ताकि मैं आपको इस वरदान बैच के बारे में कुछ बता सकूं। यदि आप इसको परचेस करते हैं तो आपका पूरा हक बनता है कि आप जाने कि यह वरदान बैच जरूरी क्यों है, इसमें सर आप क्या-क्या टॉपिक पढ़ाओगे, किस तरीके से लेके चलोगे सर, और ये हमारे किस-किस एग्जाम के लिए उपयोगी रहेगा, पढ़ाने का माध्यम क्या रहेगा। मैं इस मुद्दे पे दो से तीन मिनट आपके साथ हूं। देखो पहले तो ये जानो, ये वरदान 2.0 कंप्लीट gs का बैच है, ठीक है, कंप्लीट gs का बैच है। इस बैच में मैं आपको physics, chemistry, bio, history, polity, geography सब पढ़ाऊंगा। क्योंकि मुझे पता है कि आमूमन हमारे स्टूडेंट एवरेज स्टूडेंट होते हैं, बहुत हाई फाई लैंग्वेज में उनको पढ़ाना पॉसिबल नहीं है। हिस्ट्री अगर कोई खत्म करना चाहे तो पांच छह साल बीत जाए, बीए एमए पीएचडी करे, पूरी हिस्ट्री खत्म नहीं होती है। तो दोस्तों हम लोग इन हर सब्जेक्ट में टू द पॉइंट रहते हुए, टू द पॉइंट रहते हुए वो वो टॉपिक डिटेल में पढ़ेंगे कॉन्सेप्ट के। जैसे मान लो केमिस्ट्री में या फिजिक्स में लाइट चैप्टर से खूब क्वेश्चन आते हैं, तो लाइट को कॉन्सेप्ट के माध्यम से बाइलिंगुअल हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में पढ़ेंगे, ठीक है। आप मान लीजिए हिस्ट्री, हिस्ट्री में मॉडर्न इंडिया खूब आ रहा है तो उसको खूब डिटेल में जाएंगे। मतलब टॉपिक सेलेक्ट है इसमें कि इस इस टॉपिक से ज्यादा क्वेश्चन आते हैं और उस उस टॉपिक को हम लोग पढ़ेंगे, बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। चाहे आप यूपी ट्रिपल एससी का फॉर्म भर दो, चाहे आप एमटीएस का फॉर्म भर दो, चाहे आप जीडी की जो वैकेंसी आई है दोस्त जीडी उसका भर दो, ग्रुप डी, सीबीटी टू, वो हर एग्जाम बेटा जिसमें कि gs पूछेगा, आप भरोसा रखिएगा ये आपके छवो सब्जेक्ट मैं लल्लन टॉप कर दूंगा, टॉप के करके छोड़ूंगा। और हां मेरे दोस्त एक बात याद रखना, ये बैच लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, तो ये बैच लेने के लिए आपको पहले तो इस कोड का उपयोग करिएगा, ठीक है, इस कोड का आप उपयोग करिएगा। इस कोड का उपयोग करने से आपको इसके रेट पे दोस्त 77% का ऑफ मिल जाएगा। सर लगभग कितने में पड़ेगा? लगभग बेटा ये 550 रुपए के या उससे कम में पड़ जाएगा इस कोड का उपयोग करने के बाद।
इस बैच को लेने के लिए आपको बेटा क्या करना होगा, अड्डा ऐप, ठीक है ना, या तो आप अड्डा ऐप डाउनलोड कर लें, वहां से ले सकते हैं, या फिर आप Adda two four seven dot com, Adda two four seven dot com, ठीक है ना, Adda two four seven dot com पे जाएं। वहां के बाद आपका अड्डा स्टोर खुलेगा, अड्डा स्टोर खुलेगा और उस अड्डा स्टोर पे जाके ये बैच आप 550 रुपए में 6 सब्जेक्ट, मतलब एक सब्जेक्ट पे 70-80 रुपया पड़ेगा और हमारे साथ जुड़ जाएंगे। भरोसा रखना मुझ पे, मैं आपसे वादा करता हूं मनोज पोद्दार जी और मेरे सारे स्टूडेंट कि ये बैच मैं, अच्छा इस समय डबल वैलिडिटी ऑफर चल रहा है। आज खास बात यह है, जैसे इस बैच की वैलिडिटी मान लो 4 महीने होगी तो डबल वैलिडिटी ऑफर चल रहा है, तो आपको ये 8 महीने तक के लिए वैलिड मिलेगा। वैसे इसकी 6 महीने वैलिडिटी तो मुझे लगता है अगले 1 साल तक के लिए लगभग हो जाएगी, वो आप डिस्क्रिप्शन में देख लीजिएगा। लेकिन मेरा जो आपसे वादा या वचन है वो ये है दोस्त कि ये वरदान 2.0 आपके gs की रूपरेखा आपके लाइफ से बदल देगा। ये मेरा आपसे वादा वचन दोनों है। एक बार यकीन करिए, मेहनत करने की ठानिए। और हां, एमसीक्यू के माध्यम से कुछ नहीं पढ़ाऊंगा, सब पढ़ाऊंगा कॉन्सेप्ट के माध्यम से, सब पढ़ाऊंगा थियरी के माध्यम से। जो बच्चे मुझसे पढ़े हैं वो अच्छे से जानते हैं कि मेरे पढ़ाने का तरीका क्या है, ठीक है ना। तो निश्चिंत रहना दोस्त, मान लेना कि एक बार 550 रुपए का पिज्जा खा गए और आशुतोष सर पे ट्रस्ट करके इस बैच के साथ जुड़ गए, निश्चित तौर से आपको सफल कराएगा। और हां, लास्ट आपसे बात दोस्त वो ये कि कल सुबह 11 बजे करंट अफेयर का पिछले 8 माह का रिवीजन करवाऊंगा, जुड़िएगा जरूर हमारे साथ, ठीक है ना। थैंक यू सो मच। और सब लोग वरदान बैच के साथ जुड़ो यार, आपसे बहुत उम्मीद है मुझे कि आप लोग मेरे इस वरदान बैच को सफल करोगे। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आप लोग जब वरदान बैच परचेस करिएगा, इस कोड का आप जरूर उपयोग करिएगा। किसका आपको उपयोग करना है? तो आपको इस कोड का उपयोग करना है, ठीक है ना। तो थैंक यू, Y one eighty two आपका कोड है, केयर करिएगा, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you so much my dear students. और हाँ, एक बात याद रखना यार कि हम लोग कब मिल रहे हैं, कल सुबह 11 बजे भी मिल रहे हैं, चाहे संडे हो या मंडे, पढ़ना है तो पढ़ना है। Bye bye.